हाँ जी, good evening to all of you. Mic ही नहीं लगाया था, क्लास शुरू कर दी थी, माइक ही नहीं लगाया था, दैट्स वाई दोबारा से रिकॉर्डिंग स्टार्ट की है जी। अब ऑडियो वीडियो सब ओके है? हम्म। सबको good evening, good evening Sakshi, Saumya, Ayush, Lavish, Abhinav, Vinay, Mayank, Harshit, Rohit, Bhavna, Varun, Deepak, Archit, Rohit, Sahil, Pooja, Mandeep and all other, सबको गुड इवनिंग। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। टॉपिक चल रहा है चैप्टर नंबर 19, जिसका नाम है professional ethics and liabilities of auditor का। इस चैप्टर में हमने अब तक तीन टॉपिक्स कवर अप किए थे कल के लेक्चर में। पहला टॉपिक था the fundamental principles that are to be complied with by a professional accountant. पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स थे, उनके सर्कमस्टांसेस को हमने डिस्कस किया था। Thereafter what are the threats involved in compliance of fundamental principles, पांच थ्रेट्स थे और कौन से सेफगार्ड्स अप्लाई किए जा सकते हैं उन थ्रेट्स को एलिमिनेट करने के लिए या एक एक्सेप्टेबल लेवल पर लाने के लिए। ये दो इंट्रोडक्टरी टॉपिक थे इंटरमीडिएट वाले, जिन्हें हमने फिर भी काफी डिटेल में डिस्कस किया था। एक मेन टॉपिक कवर अप किया था जो फाइनल लेवल का टॉपिक है, दैट वाज एनओसी एलएआर। आज बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ और आज से आप ये कह सकते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949 शुरू हो रहा है। चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949 के अंदर बहुत सारे प्रोविजंस हैं। प्रोविजंस कैसे काउंसिल्स बनेंगी, रीजनल काउंसिल्स कैसे बनेंगी, उनके इलेक्शन कैसे होंगे, प्रेसिडेंट के, वाइस प्रेसिडेंट के क्या-क्या पावर्स हैं, सेक्रेटरी के फंक्शंस, ट्रेजरर, ब्रांचेस कैसे ओपन होंगी, ये एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट्स है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के अंदर दिया हुआ है। But we are not concerned with that administration part, rather we are concerned with, we have to study the practical part that is related with the members of the ICAI. Members, whether they are in employment or they are in service or otherwise engaged in other activities, उनके रेफरेंस में उनके कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर हमें बात करनी है।
ठीक है जी, तो करें शुरुआत। हमारा सबसे पहला टॉपिक है आज Membership of the Institute. मैं पहले आपको बता देता हूं कि इस टॉपिक में हम कौन-कौन से प्रोविजंस को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 5 की, जिसमें टाइप्स ऑफ मेंबर, दो तरह की Membership होती है, एक एसोसिएट Membership और दूसरी फेलो Membership, उसकी चर्चा करेंगे। Thereafter section 8, what are the disabilities due to which a person will not be qualified to get his name enrolled in the register of member? Section number 20, how the name of a person can be removed from the register of member. Regulation number 19, if name of a person is removed from the register of member, किन सर्कमस्टांसेस में उसके नेम को Membership रजिस्टर में रिस्टोर किया जा सकता है। रेगुलेशन की बात करें तो रेगुलेशन कौन सी है हमारी? चार्टर्ड अकाउंटेंट रेगुलेशंस 1988। अ, लविश, वॉइस ब्रेक हो रही है बेटा, ऐसा मैसेज कहीं और से नहीं आ रहा, तो हो सकता है आपका नेट का कुछ इशू हो, एक बार री लॉग इन कर लो। और उसके बाद हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 24 की, that is penalty for false claiming to be a member. So चार section, section number 5, section number 8, section number 20 and 24। चार सेक्शन है 5, 8, 20 एंड 24। और इसके साथ हम एक रेगुलेशन कवर अप करने वाले हैं, रेगुलेशन नंबर 19। अच्छा, वॉइस ब्रेक हो रही है तो हाफ मिनट, हाफ मिनट रुकिए, मैं क्लास को अपने एंड से दोबारा से रीलॉग इन करा देता हूं।
चलिए, जब आपने कहा आपके एंड पे इशू नहीं है तो हो सकता है हमारे एंड पर इशू हो तो हमने री लॉग इन कर लिया। अच्छा, ओके है, चलो फिर बढ़े आप आगे। स्टार्ट करते हैं सेक्शन नंबर फाइव से, types of membership. After qualifying your final exam and completion of all trainings, articleship या IT, OT, जो भी नाम है आज की डेट में, तो सारी ट्रेनिंग्स को और फाइनल एग्जाम को पूरा करने के बाद, पास करने के बाद <clears throat> आप अप्लाई करते हैं इंस्टीट्यूट को कि आपके नाम को रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर कर दिया जाए और एक एप्लीकेशन आपको देनी पड़ेगी, एंट्रेंस फीस आपको पे करनी पड़ती है और आपका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर कर दिया जाता है। Once your name entered in the register of member, you will become a associate member of the ICAI. आप ICAI के एसोसिएट मेंबर बन जाते हैं। फाइव इयर्स की कॉन्टिन्यूअस प्रैक्टिस के बाद या फिर फाइव इयर्स तक आपने एम्प्लॉयमेंट की है एक स्पेसिफाइड फील्ड के अंदर जो आईसीएआई ने स्पेसिफाई किया, तो उसके बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं to get the fellow membership. Fellow membership इसका मतलब रिप्रेजेंट कर रही है एक सीनियॉरिटी को, जो फाइव इयर्स की कंटिन्यूअस प्रैक्टिस के बेस पर या फाइव इयर्स की एम्प्लॉयमेंट इन स्पेसिफिक एरिया के बेसिस पर या combination of practice plus service for a continuous period of five years, उसके बेसिस पर ये फेलो Membership मिलती है। बेनिफिट्स क्या है फेलो Membership के? गवर्नमेंट ऑडिट के अंदर, बैंक ऑडिट के अंदर, लिस्टेड एंटिटीज की स्टैट्यूटरी ऑडिट के अंदर फेलो Membership का क्राइटेरिया मेजर रोल प्ले करता है। तो दो तरह के मेंबर्स हो गए, एक associate member and second fellow member. जब आप फाइनल एग्जाम पास करके अपनी सारी ट्रेनिंग्स को कंप्लीट करके अप्लाई करेंगे, एसोसिएट मेंबर बनेंगे आप। लेकिन देयर आर सम कंडीशंस जो फुलफिल करनी होंगी, अदरवाइज एक पर्सन का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर नहीं किया जाएगा। तो उसके रेफरेंस में सेक्शन एट के अंदर डिसेबिलिटीज स्पेसिफाइड की गई है। क्या-क्या है वो डिसेबिलिटी? एक पर्सन का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर नहीं होगा यदि उसकी एज 21 ईयर से कम है।
या फिर वो पर्सन एक अनडिस्चार्ज्ड इनसॉल्वेंट है, इंसॉल्वेंसी डिक्लेयर हुई है और अभी तक उसने अपनी लाइबिलिटीज को सेट ऑफ नहीं कराया है, या डिस्चार्ज्ड इंसॉल्वेंट है, उसने अपनी लाइबिलिटी सेटल कर दी, इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हुआ था but now he has discharged his liability, लेकिन कोर्ट से परमिशन, एक सर्टिफिकेट नहीं मिला कि ये जो इंसॉल्वेंसी थी ये उसका एक मिसफॉर्चून था, उसके किसी कंडक्ट, मिसकंडक्ट के कारण नहीं थी, इंसिडेंटली हो गई थी, not due to any misconduct on his part. या फिर ये पर्सन अनसाउंड माइंड का है, तो एक पर्सन जिसकी एज लेस देन 21 ईयर है, अनसाउंड माइंड का है, अनडिस्चार्ज्ड इनसॉल्वेंट है, या फिर डिस्चार्ज सॉल्वेंट है लेकिन कोर्ट से सर्टिफिकेट नहीं मिला कि insolvency was due to misfortune, bad luck, without any misconduct on his part, without any misconduct on his part. या फिर एक पर्सन उसको कन्विक्ट किया गया है by a competent court of an offence involving moral turpitude and that is punishable with imprisonment and unless he has been granted a pardon by the central government. और लास्ट, यदि पहले से नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में था लेकिन किसी ग्राउंड पर रजिस्टर से नाम रिमूव कर दिया गया ड्यू टू एनी मिसकंडक्ट, तो जितने पीरियड के लिए काउंसिल ने डिसीजन लिया, डिसिप्लिनरी बॉडी ने डिसीजन लिया कि आपका नाम रजिस्टर से रिमूव किया जाता है 6 महीने के लिए, तो 6 मंथ्स के लिए इस पर्सन का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में दोबारा से एंटर नहीं हो सकता। ये सेक्शन 8 के प्रोविजंस हैं। फिर सेक्शन 20 आएगा जिसमें कहा गया एक पर्सन का नाम जिसका रजिस्टर ऑफ मेंबर में ऑलरेडी नेम है वो रिमूव किया जा सकता है, हटाया जा सकता है। कब? जब उसकी डेथ हो गई या उसने खुद रिक्वेस्ट दी, उसने अपनी एनुअल Membership फी पे नहीं की, या सेक्शन 8 में he was subject to any disability. तो पर्सन जब उसने अप्लाई किया था Membership के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी, अनसाउंड माइंड का नहीं था, बाद में अनसाउंड माइंड का हो गया, या बाद में इंसॉल्वेंसी आ गई, या बाद में किसी कोर्ट ने उसको दोषी माना किसी ऑफेंस का इन्वॉल्विंग मॉरल टर्पिट्यूड।
तो इन सिचुएशन में एक पर्सन का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर से हटाया जा सकता है। डेथ हो गई तो ये तो क्या ही दोबारा आएगा, मतलब ही नहीं होता ना इसका। तो जिसने खुद हटवाया है दोबारा फीस दे करके ऐड करवा ले। बाय मिस्टेक एनुअल फी पे करना भूल गया, हमारे जैसे भुलक्कड़ होते हैं बहुत, भूल जाते हैं। तो यदि कोई बंदा अपना Membership फी जो एनुअल फीस होती है वो देना भूल गया, इंस्टीट्यूट ने तो 1 अक्टूबर को रजिस्टर ऑफ मेंबर में से नाम काट दिया, अब क्या होगा? यदि मैं अपनी उस Membership फीस को प्लस लेट फीस को प्लस दोबारा से एंट्री फीस चाहिए मुझे पे करनी पड़ेगी, वो सारी फीस पे कर देता हूं फाइनेंशियल ईयर के एंड से पहले पहले, जिस डेट को मेरा नाम रिमूव हुआ था उसी डेट से रीस्टोर हो जाएगा, मेरी Membership कंटिन्यूड रहेगी, ब्रेक नहीं मानी जाएगी, ब्रेक नहीं माना जाएगा। यदि मैंने Membership fee, entrance fees, annual fees जो जो मेरे अरियर थे प्लस जो एडिशनल फीस मुझे काउंसिल ने बोली फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले पहले, जैसे फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 24-25, लास्ट डेट क्या है इस ईयर की फी पे करने की, यदि एक्सटेंड नहीं होती डेट तो थर्टीएथ ऑफ सितंबर 24, मैंने इस डेट तक फी पे नहीं की। ओके, इंस्टीट्यूट ने फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 24 को मेरा नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में से रिमूव कर दिया, अब मैं आईसीएआई का मेंबर नहीं रहा। मुझे पता चला जब मेरे पास लेटर आया इंस्टीट्यूट की तरफ से, प्यार भरा पत्र आया कि आपकी Membership को हटा दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि आपने एनुअल फी पे नहीं करी थी। कब आया लेटर? 10 अक्टूबर को। उसी टाइम पर इंस्टीट्यूट का पोर्टल लॉगिन किया और फीस भर दी। अब मुझे बताओ, क्या मेरी Membership में ये ब्रेक माना जाएगा या मेरी Membership फर्स्ट अक्टूबर से ही रीस्टोर कर दी जाएगी? फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले पहले मैंने Membership फी पे कर दी, मेरी Membership कब से रीस्टोर होगी? टेंथ ऑफ अक्टूबर से या फर्स्ट ऑफ अक्टूबर जब हटाई गई थी मेरी Membership?
फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से। तो क्या इसमें कोई ब्रेक आया है? क्या इसमें कोई ब्रेक है? नहीं। ये ब्रेक का कॉन्सेप्ट क्या है? ब्रेक का कॉन्सेप्ट है कि फेलो Membership के लिए कॉन्टिन्यूअस प्रैक्टिस या कॉन्टिन्यूअस सर्विस चाहिए होती है और बीच में ब्रेक आ गया तो प्रॉब्लम हो जाती है। सो दैट्स वाई जो कॉन्सेप्ट है हमारा, फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले पहले यदि आप फी अरियर दोबारा से एंट्रेंस फीस पे कर देते हैं तो आपकी Membership रिस्टोर हो जाएगी। कब से? फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से ही, द डे जिस दिन आपकी Membership कैंसिल की गई थी। लेकिन हम तो कुंभकर्ण की नींद सो गए थे अक्टूबर से लेकर मार्च के बीच में, छह महीने हम सोते रहे इस फीस को लेकर, हमें नहीं याद आया कि फीस भी देनी है। पांच अप्रैल दो हज़ार पच्चीस को याद आया फीस देनी है। जब पच्चीस छब्बीस का सर्कुलर आया कि जी आपकी पुरानी फीस भी पेंडिंग है और पच्चीस छब्बीस की भी है, Membership चाहते हो तो फीस दे दो, दे दी। अब Membership कब से मिलेगी? Membership कब से मिलेगी? एक अक्टूबर से मिलेगी या एक अप्रैल से मिलेगी या पांच अप्रैल से मिलेगी? बताओ जरा। तीन डेट बताइए मैंने आपको। मैंने Membership फी पे की फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, तो मेरी Membership अब कब से रीस्टोर होगी? फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से या फर्स्ट ऑफ अप्रैल से या the day on which I apply for the Membership, that is fifth of April. जी हाँ जी, सही जवाब है रेड्डी साहब का, लविश का, बिल्कुल सही। रामा राजू, हर्षित, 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 गलत, गलत, गलत। फर्स्ट अप्रैल नहीं, the day on which I apply for the application, I apply for the Membership, पांच अप्रैल से। ठीक है हर्षित, फर्स्ट अप्रैल नहीं, fifth April, the date of application. इसके बाद फिर आएगा सेक्शन ट्वेंटी फोर, जो ये कहता है कि यदि ये आपके ऊपर अप्लाई हो रहा है, ध्यान रखिएगा, आप में से कुछ बच्चे हैं शायद ऐसा काम करते होंगे, आप अभी मेंबर तो नहीं बने ना, बट आप रिप्रेजेंट कर रहे हो किसी को that you are a member of the ICAI, या आप चार्टर्ड अकाउंटेंट का डेजिग्नेशन यूज कर रहे हो without being a member of ICAI, कैसे यूज कर लोगे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट चार्टर्ड अकाउंटेंट का डेजिग्नेशन? कैसे आप रिप्रेजेंट कर दोगे कि आप आईसीएआई के मेंबर हैं? और मान लो आप आईसीएआई के मेंबर हो, जैसे मैं, मेरे पास सीओपी नहीं है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं आपको बोलता हूं I am a practising CA, मेरा ये एक्सपीरियंस है, मेरा वो एक्सपीरियंस है, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं, मैं ये ऑडिट कर रहा हूं, मैं तुम्हें ये ऑडिट रिपोर्ट दिखाऊंगा एंड सो ऑन। या मैं सीए की प्रैक्टिस करने लग जाऊं बिना सीएओपी होल्ड किए, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस नहीं है, तो इन दोनों सिचुएशन में मेरे पे फाइन लगेगा। लगा लो, कितना लगाओगे? पहली बार गलती पर एक हजार रुपए तक का बस, तो ये गलती तो माफी लायक हो गई। एक हजार रुपए का फाइन कोई फाइन है आज की डेट में? अ, रावत क्या कह रहे हैं आप? If a fellow member take a break for two year intentionally, now if you want to start again, fellow member, fellow रहेगा, क्योंकि उसका पास्ट में पांच साल से ज्यादा कंटिन्यूअस प्रैक्टिस थी ना कभी, तो तो एक फेलो मेंबर के में ब्रेक आ गया तो फेलो ही बनेगा दोबारा। ऐसा नहीं है कि उसको एसोसिएट बना देंगे। जैसे मैं फेलो मेंबर हूं आईसीएआई का, यदि मैं इस साल की फीस ना पे करूं, अगले साल अप्लाई करूं, तो मैं फेलो मेंबर ही बनूंगा। अच्छा चलो, पहली गलती पर फाइन लगाओगे, कितना लगाएंगे? एक हजार रुपए बस, अप टू, अप टू दो सौ रुपए भी लगा सकते हैं, सौ रुपए भी लगा सकते हैं। दूसरी गलती पर पांच हजार रुपए, आपने बहुत भारी गलती कर दी, पांच गुना फाइन, लेकिन वो पांच गुना भी आज की डेट में पांच हजार, आपका स्टाइपेंड भी शायद इससे ज्यादा ही होता होगा। या फिर ये है प्रॉब्लम, जेल की सजा अप टू सिक्स मंथ और बोथ, दोनों भी हो सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम है जो छह महीने की जेल की सजा हमें बोली गई है और बोथ। तो अब बताएं, ये जो टॉपिक है हमारा about the membership of the institute, कोई डाउट इसमें? वैसे अभी सारा स्टडी करना है, कॉन्सेप्ट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, चार sections, section number five, section number eight, section number twenty and twenty four और रेगुलेशन नंबर नाइनटीन। तो एक बार इन सारे कॉन्सेप्ट की रीडिंग ले लेते हैं, फिर एक दो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। इन द मीन टाइम आपका कोई डाउट आ रहा है तो वो डाउट आप मुझे भेज दीजिए।
Types of member. Associate member, any person whose name entered in the register of members. Fellow member, associate member who has been in continuous practice in India for 5 or more years. या मेंबर जो एसोसिएट मेंबर है for a continuous period of 5 or more year and has experience equivalent to the experience normally acquired as a result of continuous practice for a period of 5 year as a chartered accountant. तो यदि मैं प्रैक्टिस नहीं कर रहा, मैं किसी सीए के अंडर जॉब कर रहा हूं, किसी सीए के अंडर जॉब, जॉब कर रहा हूं, मेरे पास अपना COP नहीं है, I am an employee chartered accountant, लेकिन मैं काम सारा का सारा वो ही कर रहा हूं जो प्रैक्टिसिंग सीए का होता है। क्यों? क्योंकि मेरी सर्विस कहां है? एक प्रैक्टिसिंग सीए के अंडर है। तो क्या मेरा इक्विवेलेंट एक्सपीरियंस ट्रीट कर लिया जाएगा? बताइए। मुझे 7 साल हो गए एक सीए के अंडर नौकरी करते, सीए जो प्रैक्टिसिंग सीए है, 7 साल के बाद मैंने सोचा मैं अपनी खुद की प्रैक्टिस करूंगा और मैं फेलो Membership लेना चाह रहा हूं। बताइए, is it possible? Yes, it is possible. So member जो एसोसिएट मेंबर है 5 इयर्स या उससे ज्यादा पीरियड के लिए and having an experience equivalent to the experience normally acquired as a result of continuous practice for a period of 5 years as a chartered accountant, तो ये मेंबर भी एलिजिबल है फेलो Membership के। Can a person become a member of the institute apart from qualifying the examination? There are certain provisions. Later on first schedule के part 1 के clause 4 में discuss करेंगे इस point को। Disabilities. To become a member, a person shall not be entitled to have his name entered in the register of member if he has not attained the age of 21 year at the time when he is applying for the membership. He is of unsound mind and stands so adjudged by a competent court. मेरे कहने से कि उसका दिमाग खराब है कुछ नहीं होगा। When court adjudge a person that he is of the unsound mind based upon the facts and circumstances, then that person will be treated as a person of unsound mind and disqualified to become a member of the ICAI.
Person is an undischarged insolvent. Insolvent है, लायबिलिटी सेट ऑफ नहीं हुई है, इंसॉल्वेंट है, लायबिलिटी भी डिस्चार्ज कर दी, but not obtained a certificate from the court that state कि जो इंसॉल्वेंसी थी ये मिसफॉर्चून के कारण थी, not due to any wilful misconduct on his part. किसी पर्सन के पैसे मारने के लिए, किसी पर्सन के साथ धोखाधड़ी करने के लिए ये काम नहीं किया गया था, ये एक मिसफॉर्चून था। मान लो जैसे एक पर्सन ने एक्स वाई जेड की गारंटी दे दी पांच करोड़ रुपए की, एक सीए ने अपने भाई की गारंटी दे दी, कोई दिक्कत ही नहीं थी, भाई भी अच्छा खासा फाइनेंशियली वेल एस्टेब्लिश था, बैंक को लोन से लोन चाहिए था, उस सीए ने गारंटी दे दी, भाई की फैक्ट्री में लग गई आग, बहुत भयंकर, और उसके बाद उस भाई की हो गई डेथ। अब ये बेचारा सीए उस पांच करोड़ के बर्डन में आ गया। अब बताओ क्या इसका मिसकंडक्ट था बेचारे का? कुछ नहीं, it was only due to misfortune on his part, bad luck था ये सिर्फ उसका। तो कोर्ट से सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा stating that insolvency was caused due to misfortune without any misconduct on his part. The person has been convicted by a competent court of an offense involving moral turpitude that is punishable with imprisonment. एक कोर्ट ने दोषी माना है एक ऑफेंस का जिसके लिए इंप्रिजनमेंट की सजा है, लेकिन यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट से माफीनामा ले आते हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट आपको माफ कर देती है तो ठीक है, फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे, otherwise no, unless he has been granted a pardon by the central government. He has been removed from the membership being found guilty of misconduct. Misconduct का गिल्टी पाया गया और मिसकंडक्ट के ऊपर दो शेड्यूल हैं जो लेटर ऑन हम कवर अप करेंगे। First schedule to Chartered Accountant Act and second schedule to the Chartered Accountant Act, जिसके अंदर बहुत सारे क्लॉजेज हैं जिन सिचुएशन में एक मेंबर को गिल्टी माना जा सकता है मिसकंडक्ट का। सो सेक्शन 8 ये वो टॉपिक है जिसकी आपको लर्निंग करनी है, इस पर क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। बाकी टॉपिक्स पर कोई क्वेश्चन फ्रेम शायद से कभी नहीं हुआ। Only section 8 is there जिसके ऊपर क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है।
Removal of name from the register of member. Council of ICAI may remove from the register the name of any member who is dead, from whom a request has been received, who has not paid any prescribed fees required to be paid by him, who is found to have been subject to any of the disabilities mentioned in section 8. चार क्राइटेरिया सेक्शन 20 में प्रिस्क्राइब किए गए हैं जिसके बेसिस पर एक पर्सन की Membership खत्म की जा सकती है, उस पर्सन के नेम को रजिस्टर ऑफ मेंबर से रिमूव किया जा सकता है। और वो चार सिचुएशन क्या है? डेथ, रिक्वेस्ट रिसीव्ड हुई है, एनुअल फी पे नहीं की गई, person is suffering from any disability. Next, restoration. Restoration एक प्रोविजन है सिर्फ, जब आपने फी पे नहीं की थी तो आप फी पे कर दीजिए, <coughs> Membership रिस्टोर हो जाएगी। किस डेट से? यदि आपने थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले पे अपनी फी पे कर दी, the date on which the Membership was cancelled उसी डेट से रिस्टोर होगी। But in the same financial year यदि आपने अमाउंट पे नहीं किया, then restoration will be from the date when you apply for the Membership. Moral turpitude का मतलब होता है नैतिक सिद्धांतों के अगेंस्ट, जिसे सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती, जैसे हरासमेंट, वर्क एनवायरनमेंट के अंदर एम्प्लॉइज को, फीमेल वर्कर्स को हरास करना, डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस जो नैतिकता के मोरल, मोरल ग्राउंड पर ठीक नहीं है, मोरल सिद्धांतों के अगेंस्ट है। राइट लविश? यदि एक पर्सन गिल्टी पाया गया किसी ऑफेंस का इन्वॉल्विंग मोरल टर्पिट्यूड, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ने किसी फीमेल कुलीग के साथ बदतमीजी की और उसने कंप्लेंट फाइल कर दी कोर्ट में, कोर्ट ने उसको दोषी माना और चार महीने की जेल की सजा दे दी। तो आईसीएआई कहता है तुम मेंबर बनने के लायक नहीं हो, लेकिन वो पर्सन बेचारा बड़ी रिक्वेस्ट कर रहा है, गलती हो गई, गलती हो गई, गलती हो गई, पछतावा है एंड सो ऑन। और सेंट्रल गवर्नमेंट में जान पहचान निकालकर वो अपने लिए माफीनामा ले आया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको माफ कर दिया। क्या अब आईसीएआई इस पर्सन को अपना मेंबर बना लेगा? बताओ।
क्या आईसीएआई हम्म, इस पर्सन को अपना मेंबर लगा लेगा, मेंबर बना लेगा? आ जाओ, अब क्या कर सकते हैं, जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने माफ कर दिया तो हम क्या ही कर पाएँगे। हम्म, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। Restoration of Membership Regulation number 19. Council, on an application received from a member whose name has been removed from the register due to non-payment of fees, restore his name if he is otherwise eligible. यदि वो अपनी एनुअल Membership फी का अरियर और एंट्रेंस फीस दोबारा से पे कर देता है तो restoration will be with effect from the date on which the application and fees are received. लेकिन however, if the application is received in the same year in which the name has been removed, the name may be restored from the date on which it was removed from the register of member. तो ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, यही same concept certificate of practice के केस में भी आगे जाकर अप्लाई होगा। पेनल्टी किन सर्कमस्टांसेस में सेक्शन 24 अपनी पेनल्टी लगाता है? दो सर्कमस्टांस। पहला, person is not being a member of ICAI but he is representing himself that he is a member of ICAI, or he is using the designation chartered accountant. Person is a member of ICAI but not holding certificate of practice. He represent that he is in practice or he practices as a chartered accountant. तो ऐसी सिचुएशन में फर्स्ट कन्विक्शन के लिए उसके ऊपर एक हजार रुपए का फाइन लगाया जा सकता है, अप टू 1000। सबसीक्वेंट कन्विक्शन के लिए पाँच हजार रुपए का फाइन, छह महीने की जेल और बोथ दोनों इंपोज किए जा सकते हैं। Same year mean same financial year. जी हां, हमारी जो फीस जाती है वो कैलेंडर ईयर बेस पर नहीं जाती, फीस जाती है फाइनेंशियल ईयर बेसिस पर, एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च की, और ड्यू डेट होती है थर्टीएथ ऑफ सितंबर। ठीक है रोहित, चलो अब इसके क्वेश्चन देखें एक दो।
एमटीपी अप्रैल 23 का क्वेश्चन है। Mister Sheetal is a practicing CA due to natural calamities and misfortune. During year 2021, he lost almost all of his wealth and became undischarged insolvent. After few court hearing, finally in the year 2024, he was declared discharged insolvent, and he also obtained a certificate from the court that his insolvency was caused by misfortune without any misconduct on his part. You are required to comment on the above situation with reference to Chartered Accountant Act 1949, especially from the point of section 8, entry of name in the register of member. So now, इस सिचुएशन में अब आप बताइए क्या ये पर्सन एलिजिबल होगा कि अब इसके नाम को रजिस्टर ऑफ मेंबर में दोबारा से एंटर करा दिया जाए? जी बताइए, क्या ये कंडीशन पूरी कर रहा है? Now he is declared as discharged insolvent, उसने सर्टिफिकेट भी ले लिया from the court stating that उसकी insolvency was caused by the misfortune. Yes, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Now he is entitled to get his name entered in the register of members. As per section 8, section 8 का प्रोविजन आ गया। इस केस में क्या हुआ, फैक्ट्स ऑफ द केस आ गए, देयर आफ्टर फिर कंक्लूजन। आपको प्रैक्टिकल केस स्टडीज के आंसर को तीन चीजों में देना है। सबसे पहले you need to explain the related provisions, उन प्रोविजंस की थोड़ी बहुत explanations, thereafter facts of the case, and finally give the conclusion. तो यहां पर पहले सेक्शन 8 एक्सप्लेन किया गया, thereafter facts of the case बताए गए, conclusion, Mister Sheetal has not violated the provisions of section 8 and he is not debarred from having his name entered in the register of member. अब उसका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस जी, एक ही क्वेश्चन था इसके ऊपर, सेक्शन 8 के ऊपर।
चलिए अब बढ़ेंगे आगे। Membership की बात कर ली, अब Membership के बाद आ जाते हैं सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस के ऊपर। Certificate of practice COP, ICAI के जो मेंबर्स हैं वो अपने आप को एंगेज कर सकते हैं either in the employment और इन द प्रैक्टिस। एम्प्लॉयमेंट के लिए कोई और एडिशनल फॉर्मेलिटी पूरी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अपने आप को यदि हमें प्रैक्टिस में एंगेज करना है then we are required to obtain a certificate of practice. हमें एक सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस लेना होगा from the council of ICAI। कोई भी member without having certificate of practice CA की प्रैक्टिस कर रहा है इधर इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया, देन उस पर्सन को सेक्शन 6 की वायोलेशन का गिल्टी माना जाएगा। Without holding certificate of practice you are not eligible to carry out the practice. जो भी प्रैक्टिस के लिए वर्क एरियाज रिजर्व किए गए हैं वो आप उन एक्टिविटीज में आप एंगेज नहीं हो सकते। So no member whether in India और outside India shall be entitled to practice unless he is holding a certificate of practice. तो इसके लिए अब हम क्या-क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 6 की, certificate of practice. Regulation number 10 की किन सिचुएशन में सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस कैंसल हो सकता है। रेगुलेशन नंबर 11 की किन सिचुएशन में सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस जो कैंसल हो गया था उसको रिस्टोर कराया जा सकता है, restoration of certificate of practice. और उसके बाद फिर आएगा एक बड़ा important concept, detailed concept, section 2 clause 2, section 2 clause 2 या सबसेक्शन 2। इसके ऊपर कई बार मेरी डिस्कशन अननेसेसरली बढ़ती चली जाती है। वैसे इसका कोई फर्क नहीं पड़ता कि इसको सबसेक्शन बोलूं या क्लॉज बोलूं, बट एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कई बार जो बच्चों का कॉन्सेप्ट ठीक नहीं होता। बताएँगे ये सबसेक्शन है या क्लॉज है? Is it a subsection और क्लॉज?
ये सब सेक्शन है, ये क्लॉज है। हम्म, right, this is a sub section not the clause. लेकिन काफी जगह पर सेक्शन 2 क्लॉज को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट में ये एक सब सेक्शन है। कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि वेदर ये सबसेक्शन है या क्लॉज है? जब आप किसी भी सेक्शन का ड्राफ्ट देखते हैं, किसी भी सेक्शन का ड्राफ्ट देखते हैं, सेक्शन 2, इसकी हेडिंग लिख दी गई कि सेक्शन 2 किस चीज का है। लेट से मान लेते हैं डेफिनेशंस का है। ये तो हो गया इस सेक्शन का टाइटल। अब क्या सेक्शन ने अपना कॉन्सेप्ट, कंटेंट ऐसे डिवाइड करके दिया? यदि सेक्शन ने अपने कंटेंट को सीधा डिवाइड कर दिया तो इसका क्या मतलब है? ये बनते हैं सब सेक्शंस। सेक्शन का कंटेंट सब सेक्शंस में दिया गया। और दूसरी चीज क्या है हमारे पास, सेक्शन 2 डेफिनेशंस, और यहां लिखा गया in this section unless context otherwise require, कुछ भी आगे प्रोविजन आ गए, X word means, Y word means, Z includes. नहीं नहीं Binoy, clauses are written in Roman, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहां पर ये सिचुएशन बी है, ये सिचुएशन ए है।
सिचुएशन ए में सेक्शन पहले सब सेक्शन में डिवाइड हुआ, फिर प्रोविजंस आई। यहां पर वन टू थ्री में डिवीजन हो गई, फिर प्रोविजन लिखा गया। लेकिन सिचुएशन बी को देखोगे, क्या डिवीजन से पहले ही कोई लाइन लिखी गई है, कोई प्रोविजन एक्सप्लेन किया गया है? जी हां, डिवीजन से पहले ही कोई लाइन लिख दी गई। इसका मतलब क्या ये सेक्शन कभी सबसेक्शन में डिवाइड हुआ था? क्या ये सेक्शन कभी सबसेक्शन में डिवाइड हुआ? नहीं, इसने सीधा अपना प्रोविजन लिखना शुरू कर दिया। तो ये क्या है फिर? वन और टू, ये है क्लॉजेस। आप कंपनी एक्ट 2013 को देखिएगा, उसमें इस तरीके से प्रोविजन मिलेगा, तो ये क्लॉज है। आप चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949 का ड्राफ्ट देखिएगा, उसके अंदर यहां डेफिनेशन की जगह इंटरप्रिटेशन वर्ड लिखा हुआ है और इस तरीके से फॉर्मेट है, ये सबसेक्शन। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट का सेक्शन टू सब सेक्शन टू याद रखिएगा, ये हमें एक कॉन्सेप्ट देगा members deemed to be in practice का। उसके बाद सेक्शन सेवन आएगा members to be known as chartered accountant. Section 27 आएगा maintenance of branch office, KYC norms आएंगे। तो पांच छह टॉपिक हैं छोटे-छोटे इसके अंदर जो हमें कवर करने हैं। पहले इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट डिस्कस कर लेते हैं। Certificate of practice section number six ये कहता है no member of ICAI whether in India or outside India shall be entitled to practice unless he has obtained a certificate of practice from the Council of ICAI. इसका मतलब a member of ICAI cannot accept any work that is prescribed for practicing CA in his capacity as a chartered accountant unless he holds certificate of practice. मेरे पास, मैं अपना एग्जांपल लेता हूं, आज की डेट में मैं सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस होल्ड नहीं करता। क्या मैं स्टैट्यूटरी ऑडिट एक्सेप्ट कर सकता हूं किसी एंटिटी की? जी, बस नो नो में जवाब देते जाना।
आंसर दे दिया मैंने आपको। क्या मैं किसी कंपनी की स्टैट्यूटरी ऑडिट एक्सेप्ट कर सकता हूं? जवाब है नहीं। क्या मैं किसी पर्सन को टैक्स रिप्रेजेंटेशन की सर्विसेज दे सकता हूं? जवाब है नहीं। क्या मैं किसी पर्सन को कॉर्पोरेट लॉ की कंसल्टेंसी दे सकता हूं without holding certificate of practice? जवाब है नहीं। क्या मैं किसी पर्सन को in the name of member of ICAI financial management planning की सर्विसेज दे सकता हूं? जवाब है नहीं। नहीं, नहीं, नहीं रेड्डी साहब, in the capacity as a member of ICAI मैं कुछ नहीं कर सकता। हां, आईसीएआई की Membership मैं यूज ही नहीं करता। I am chartered accountant, मैं ये वर्ड ही यूज नहीं करता। I am Pankaj Garg, मेरी नॉलेज है, मैं आपको टैक्स की कंसल्टेंसी दे सकता हूं, बट मेरी क्वालिफिकेशन क्या है that I will not disclose with you. तो इसका मतलब मैंने आईसीएआई की Membership यूज नहीं की, तो मैं जो मर्जी करूं, फिर, फिर मुझे कौन रोकेगा? यदि मैं without using the Membership of ICAI कोई भी काम कर रहा हूं जहां पर मैंने चार्टर्ड अकाउंटेंट डेजिग्नेशन ही यूज नहीं किया, आईसीएआई की Membership यूज नहीं किया, I am not taking the work in the capacity as a member of ICAI, तो फिर मुझे कोई नहीं, कुछ नहीं कहेगा। I am a member of ICAI but not holding certificate of practice. तो यदि मैं आईसीएआई की Membership की कैपेसिटी में काम लेता हूं, मैंने आपको कहा मैं आपको टैक्सी कंसल्टेंसी दूंगा, I am a qualified chartered accountant, I am fellow member of the ICAI, तो मैंने आईसीएआई की Membership यूज कर ली है, आईसीएआई की Membership के बेस पर मैं काम ले रहा हूं। और सेक्शन 6 कहता है आप आईसीएआई के Membership हैं, मेंबर हैं, तो without holding certificate of practice काम मत कर लेना, प्रैक्टिस का without holding certificate of practice आप प्रैक्टिस का काम नहीं कर सकते। So if a member surrender his COP for any period due to misconduct, तो इस पीरियड के दौरान he cannot accept any work in his capacity as a CA. मान लो ये जो मेंबर था ये एडवोकेट भी है, तो क्या ये एडवोकेट की कैपेसिटी में टैक्स रिप्रेजेंटेशन का काम ले सकता है क्या? एडवोकेट की कैपेसिटी में ये कंपनी सेक्रेटरी है, ये कॉस्ट अकाउंटेंट है, तो ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल है, ये रजिस्टर्ड वैल्यूअर है, ये जीएसटी प्रैक्टिशनर है, I am not using membership of ICAI. I am using, I am a member of Bar Council of India. I am a member of CS Institute. I am a member of Cost Accounting Institute. I am a registered valuer. I am insolvency professional. I am GST practitioner. I am not using the membership of ICAI. तो ठीक है ना, फिर करो, क्या दिक्कत है? तो यदि एक पर्सन की Membership कैंसिल हो जाती है ड्यू टू Membership नहीं, COP कैंसिल, सरेंडर हुआ है COP, मेंबर वो आज भी है, तो वो सीए की कैपेसिटी में, मतलब Membership की कैपेसिटी में कोई काम नहीं ले सकता उतने पीरियड के लिए जितने पीरियड के लिए उसका COP कैंसिल हुआ। मान लीजिए COP कैंसिल हुआ छह महीने के लिए, तो छह महीने के लिए आप आईसीएआई की Membership की कैपेसिटी में काम नहीं ले सकते, किसी और कैपेसिटी में काम ले लो, हमें कोई दिक्कत नहीं। Do not use the work word chartered accountant, उसके अलावा जो मर्जी करो तुम। However, he can accept the work in any other capacity. For example, as advocate, as GST practitioner, as insolvency professional. किसी बंदे को ये थोड़ी कहेंगे अरे तुम्हारा छह महीने का COP कैंसिल कर दिया, घर जाके बैठो, काम मत कर लेना कुछ तुम अब। ऐसे थोड़ी होता है। मैं जीएसटी की प्रैक्टिस कर रहा हूं, मैं लॉ की प्रैक्टिस कर रहा हूं, मैं इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल की कैपेसिटी में काम कर रहा हूं। I am not taking the work in the capacity as a member of ICAI. तो ये सेक्शन सिक्स के प्रोविजंस है। क्या एक मेंबर का COP कैंसिल हो सकता है? हाँ, जिसका नाम ही रजिस्टर ऑफ मेंबर से रिमूव हो जाए, जो मेंबर ही नहीं रहा तो सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस कैसे रहेगा? एक क्वेश्चन आया है, CA in employment also being an advocate may give tax consultancy in the capacity of advocate. बिल्कुल दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है, कैसे रोक लोगे उसको? आप एडवोकेट हैं तो आप एडवोकेट की कैपेसिटी में यदि टैक्स कंसल्टेंसी दे रहे हैं, not in the capacity as a member of ICAI, ICAI की मेंबर की कैपेसिटी में नहीं दे रहे, ठीक है ना, दीजिए फिर। हाँ, यदि आप एम्प्लॉयमेंट में हैं, सीए हैं और आप टैक्स कंसल्टेंसी दे रहे हैं using the designation chartered accountant, तो, तो बताओ फिर आपको COP लेना पड़ेगा, फिर आपको COP लेना पड़ेगा if you are using the membership for tax consultancy work. Is this not wrong for CA in practice? बिल्कुल भी गलत नहीं। क्यों गलत होगा? एडवोकेट के टैक्स की कंसल्टेंसी नहीं दे सकता क्या? उसने लॉ नहीं पढ़ रखा?
क्या उसने लॉ नहीं पढ़ रखा? Even high court supreme court के अंदर टैक्स के केस में सीए तो अपीयर्ड भी नहीं हो सकता, एडवोकेट ही अपीयर होते हैं टैक्स मैटर्स में। तो क्या यही बात ये नहीं कही जा सकती कि ये एडवोकेट के साथ गलत हो रहा है? तो किन सिचुएशन में सीओपी कैंसिल हो सकता है? यदि रजिस्टर ऑफ मेंबर से पर्सन का नाम रिमूव हो जाए, काउंसिल इज सेटिस्फाइड कि certificate was issued on the basis of incorrect, misleading, false information और बाय मिस्टेक और any inadvertence, member ceased to practice, उसने प्रैक्टिस ही बंद कर दी अपनी, मेंबर ने एनुअल फी नहीं पे करी, कब तक? थर्टीएथ सितंबर तक। तो यदि रजिस्टर ऑफ मेंबर से नेम रिमूव हो जाए, काउंसिल इज सेटिस्फाइड कि certificate was obtained on the basis of incorrect, misleading और false information, member ceased to practice या मेंबर ने एनुअल फी नहीं दी तो, तो अब क्या इसका वापिस सीओपी रिस्टोर हो सकता है? किन सिचुएशन में certificate of practice can be restore? Regulation number 11 कहता है council may restore the COP on an application made in the approved form on payment of prescribed fees with effect from the date on which it is cancelled, provided COP was cancelled due to non-payment of fees or application complete in all respect together with the fees is received by the secretary before expiry of relevant year. वही सेम कॉन्सेप्ट, वही सेम कॉन्सेप्ट जो Membership के रेफरेंस में हमने पढ़ा था कि Membership रिस्टोर होगी फ्रॉम द डेट, जिस डेट को ये Membership कैंसिल हुई थी, यदि आप fee before the expiry of financial year मतलब सेम ईयर में पे कर देते हैं तो, तो यदि सेम ईयर में आपने सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस की फीस पे कर दी, देन आपका सीओपी रिस्टोर हो जाएगा from the date on which it was cancel. लेकिन सेम ईयर में नहीं करी, before expiry of financial year नहीं की, अगले जा, अगले साल की, देन फिर रिस्टोर होगा जिस डेट को आप अप्लाई करोगे तब से। तो अभी हमने सेक्शन 6 पढ़ा, रेगुलेशन नंबर 10 की एंड रेगुलेशन नंबर 11 की। सेक्शन 6, रेगुलेशन 10, रेगुलेशन 11। इसमें से जो लर्निंग वाला टॉपिक है वो है certificate of practice section number 6। Regulation 10 या रेगुलेशन 11 के ऊपर आपको कोई क्वेश्चन एज सच नहीं मिलेगा, जनरल कॉन्सेप्ट है ये सारे।
चलिए सेक्शन 6 के ऊपर एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं। Chartered accountant in practice suspend हुआ है from the practice for a period of 6 month and he had surrendered his certificate of practice for the said period. During this period of suspension, though the member did not undertake any audit assignment, he undertook representation assignment for income tax whereby he would appear in his capacity as chartered accountant. बताओ जी, क्या ये सही कर रहा है? 6 मंथ के लिए इसका सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस सस्पेंड हुआ। इन 6 मंथ के दौरान उसने कोई ऑडिट असाइनमेंट्स अंडरटेकिंग नहीं ली, लेकिन वो टैक्स रिप्रेजेंटेशन कर रहा है, बट किस कैपेसिटी में? चार्टर्ड अकाउंटेंट की कैपेसिटी में। इज इट परमिटेड? बताइए जी, क्या इस चीज की परमिशन होगी? जवाब आया नो, कैन नॉट एक्सेप्ट। कब तक? Until the expiry of 6 month. बिल्कुल सही, 6 महीने जब तक उसका सस्पेंशन खत्म नहीं हो जाता तब तक वो ये वर्क एक्सेप्ट नहीं कर सकता। CA would not be allowed to represent before the tax authorities for the period he remained suspended. Accordingly, in the present case, he is guilty of professional misconduct. Next question देखते हैं, मई 18 के एग्जाम का है, 4 मार्क्स के लिए। Mister Dice, a practicing chartered accountant, was ordered to surrender his certificate of practice for 1 year on professional misconduct. During the period, उसने अपना डेजिग्नेशन यूज किया GST consultant, not chartered accountant. He did the work of filing GST returns, appearance as a consultant, not as a chartered accountant.
Before various authorities. He contend there is nothing wrong in it as he, like any other GST consultant, could take such work and his engagement as such in no way violate the order of suspension. क्या ये कर सकता है जीएसटी कंसल्टेंट की कैपेसिटी में practice, not using the membership of the ICAI? क्या इसकी परमिशन होगी? हाँ जी, जवाब दीजिए। रोहित, हर्षित, मयंक, बिनॉय, अभिनव, सचिन, रेड्डी साहब, लविश, आयुष, सौम्या, साक्षी, रामा राजू, जवाब आया yes yes he can do. वो कर सकता है, वो मेंबरशिप की, आईसीएआई की मेंबरशिप की कैपेसिटी में नहीं कर सकता, but as a GST consultant कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। दो क्वेश्चन थे और तो portfolio management, portfolio branch, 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 name board, KYC, hmm, MTP अक्टूबर 23 का क्वेश्चन है, नॉट गिल्टी। हाँ, any capacity other than CA, सबका आंसर सही है, किसी एक का भी गलत नहीं है शायद से। तो mister Raj practising CA ordered to surrender his certificate of practice for 2 years for accepting the appointment as an auditor of a company without ascertaining the requirement of section 139, 140, etc. During the period of suspension, उसने अपने आप को designate किया data privacy consultant. He did the work of filing data privacy related return, appeared as a consultant before various related authorities in other capacity other than chartered accountant in practice. Chartered accountant की capacity में appeared ही नहीं हुआ कहीं। He contend there is nothing wrong, like any other consultant, he could take such work and in his engagement in no way violate the order of suspension. अरे सेम क्वेश्चन है, जीएसटी कंसल्टेंट की जगह data privacy consultant word use कर लिया और कुछ भी नहीं। Kindly guide, can he appear before various data privacy related authorities? जी हाँ, Mister Raj is not appearing in the capacity of chartered accountant in practice and hence he is not violating the suspension order. No professional misconduct, he is not guilty. बस ये दो तीन क्वेश्चंस थे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मयंक क्या कह रहे हो, ये क्वेश्चन क्रैकर में नहीं है। मैंने बताया था ना बेटा, मैं अपनी सॉफ्ट कॉपी को तो जैसे ही कोई नया आरटीपी MTP रिलीज होता है या कोई नया क्वेश्चन मुझे मिलता है, मैं अपनी सॉफ्ट कॉपी अपडेट कर देता हूं। सॉफ्ट कॉपी मेरी अपडेट हो जाती है ताकि मैं उन क्वेश्चंस को डिस्कस कर सकूं आप लोगों के साथ। बट फिजिकल बुक तो हम, अ, हर आरटीपी पर, MTP पर या एग्जाम पर एवरी टाइम रिलीज नहीं कर सकते। तो जितने ये एडिशनल क्वेश्चंस मैंने ऐड किए हैं उसकी पीडीएफ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूंगा। ठीक है मयंक, ये मैंने कल भी आपसे बात की थी। मैं आपको जो भी चेंजेस मैंने किए हैं वो सब उनकी पीडीएफ अवेलेबल करवा दूं। अच्छा जी, रावत सिंह क्या कह रहे हैं, if he does not hold any qualification apart from CA, whether he can still practice as GST consultant. GST consultant एक ग्रेजुएट भी आई थिंक जीएसटी कंसल्टेंट बन सकता है, एक सिंपल ग्रेजुएट भी जीएसटी कंसल्टेंट बन सकता है। तो उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखो, यदि जीएसटी कंसल्टेंट के लिए सीए होना जरूरी नहीं है, एक सिंपल ग्रेजुएट बन सकता है और वो अपनी ग्रेजुएशन के बेस पर जीएसटी कंसल्टेंट बन रहा है, इट्स ओके। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। Members deemed to be in practice, ये क्या है, इसको समझिएगा जरा पहले इस कॉन्सेप्ट को। एक प्रैक्टिसिंग सीए के ऊपर बहुत सारी रेस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं। अभी जब हम चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट का first schedule, second schedule discuss करेंगे तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट पर बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन है, प्रॉफिट शेयरिंग को लेकर, फीस शेयरिंग को लेकर, पार्टनरशिप को लेकर, एडवर्टीजमेंट को लेकर, सॉलिसिटेशन को लेकर, कॉन्फिडेंशियलिटी को लेकर एंड, uh, कंप्लायंसेस ऑफ लॉ को लेकर, there are a lot of restriction जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस के ऊपर इंपोज की गई है। तो यदि एक मेंबर आईसीएआई का चार्टर्ड अकाउंटेंट है और प्रैक्टिस का COP भी उसके पास है, COP होल्ड करता है, प्रैक्टिसिंग सीए है, वो कोई भी ऐसा काम करता है जो शेड्यूल 1 में या सेकंड शेड्यूल में मिसकंडक्ट की कैटेगरी में फॉल करता है, तो वो तो फंस गया।
इसका क्या सॉल्यूशन? क्या मैं, मेरे पास COP नहीं है, I am not holding COP, बिना COP के इन सब कामों को करूं जो सिग्नेचर नहीं मांगते, जिस काम में सिग्नेचर है वो काम छोड़ दो, स्टैट्यूटरी ऑडिट छोड़ दो, इशू ऑफ सर्टिफिकेट छोड़ दो, रिप्रेजेंटेशन का काम कर लो, रिटर्न फाइलिंग का काम कर लीजिए, इंटरनल ऑडिट का काम कर लो। क्या मैं इन सब काम को कर सकता हूं? मुझे इंटरनल ऑडिट की नॉलेज है, मैं कर सकता हूं, मैं इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकता हूं, मैं टैक्स की कंसल्टेंसी भी दे सकता हूं, कॉर्पोरेट लॉ की कंसल्टेंसी दे सकता हूं, और इसके लिए COP नहीं भी है मेरे पास, क्या हो गया? क्या हो गया? साइन तो कहीं होने ही नहीं, बट मैं वायोलेट कर रहा हूं चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के सेक्शन 6 को। मैंने कहा कोई बात नहीं, हो जाएगा, हो जाएगा वायोलेशन, क्या हो गया। लेकिन जो दुनिया जहां की कंडीशनें लगा रखी हैं आपने शेड्यूल 1 में, शेड्यूल 2 में, उनसे तो मैं बच जाऊंगा, उनका प्रोविजन तो मेरे ऊपर अप्लाई नहीं होगा। क्या मैं बच सकता हूं? यदि मैंने COP होल्ड नहीं किया तो क्या मैं शेड्यूल के अंदर बताए गए ओमिशंस या मिसकंडक्ट से बच सकता हूं, ये कहकर I am not holding certificate of practice? Section 24 की पेनल्टी लगानी है, लगा लो, बच पाऊंगा क्या मैं? नहीं। सेक्शन 2 सब सेक्शन 2 इसने कहा तुम बिना सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस के प्रैक्टिसिंग सीए वाला काम करोगे in the capacity as member of ICAI, तो हम तुम्हें क्या मान लेंगे? Deemed to be in practice मान लेंगे। और जो code of conduct practising CA पर अप्लाई होता है तो बेटा वो तुम्हारे ऊपर भी अप्लाई कर देगी। तो तुम यदि ये सोच रहे हो कि सिर्फ सेक्शन 24 की पेनल्टी से मेरा काम बन जाएगा और जो मिसकंडक्ट के शेड्यूल्स हैं वो मेरे ऊपर अप्लाई नहीं होंगे, तो आप गलत सोच रहे हैं। मिसकंडक्ट के प्रावधान हमारे ऊपर भी अप्लाई हो जाएंगे और हमें सेक्शन 2 सबसेक्शन 2 में क्या नाम दे दिया गया? Member you are deemed to be in practice. फिर क्या फायदा हुआ? कोई फायदा नहीं हुआ, COP लेके ही काम कर लो फिर तो। तो यही प्रोविजन है हमारे पास सेक्शन 2 सबसेक्शन 2 का। क्या कहता है? A member of the institute shall be deemed to be in practice when individually or in partnership with another CA in practice or members of recognized professional bodies for a consideration. अपने आप को एंगेज कर रहा है into the activities of accounting work, auditing, verification, certification, assistance in accounting practices और management and other consultancy services. Management and other consultancy services. So, a member of the institute shall be deemed to be in practice if individually or in partnership with another CA in practice or members of other recognized professional bodies for a consideration, engage himself into the activities of accounting, auditing, verification, certification, assistance in accounting practices, management and other consultancy services. अब ये क्या है? Management and other consultancy services. ICAI की काउंसिल ने एक रिजोल्यूशन पास किया और उसमें बताया कि जो एक प्रैक्टिसिंग सीए है ना, वो बहुत सारी बहुत सारी management and other consultancy services दे सकता है। एक बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, आप आईसीएआई के स्टडी मटेरियल को रेफर कर सकते हो, उस पूरी लिस्ट को पढ़ना है तो वो पूरी लिस्ट दी गई है क्या-क्या चीजें एक प्रैक्टिसिंग सीए रेंडर कर सकता है। मैंने आपके नोट्स में कुछ लिमिटेड सर्विसेज स्पेसिफाई की है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। एक प्रैक्टिसिंग सीए अपने क्लाइंट को पर्सोनल रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन की सर्विसेज दे सकता है। क्लाइंट कहता है कि मुझे चार अकाउंटेंट्स की जरूरत है, तो क्या सीए साहब आप मेरा एक काम कर दोगे, एक इंटरव्यू ऑर्गेनाइज कर लो, कुछ कैंडिडेट्स को बुला लो, उनका इंटरव्यू ले लो, उसमें से चार बंदों को सेलेक्ट कर लो, उनको अकाउंट्स की ट्रेनिंग दे दो और फिर मेरे यहाँ पर मेरे अकाउंट्स डिपार्टमेंट में लगा दो। इसके लिए चार लाख रुपए दे देंगे हम आपको। बस वो अकाउंटेंट अच्छे होने चाहिए, ट्रेनिंग आपने देनी है उनको, मेरे ऊपर एएस इंड एएस जो भी अप्लाई होते हैं सारा समझा देना, किस तरीके से ट्रांसेक्शंस करनी है, कैसे रिकॉर्डिंग करनी है, सब समझा देना, चार लाख रुपए दे दूँगा आपको। ठीक है, कर देंगे, हमें क्या दिक्कत है।
तो क्या एक प्रैक्टिसिंग सीए अपने क्लाइंट को पर्सोनल रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन की सर्विसेज दे सकता है? जी हाँ। क्या एक CA can act as the advisor और consultant to an issue of securities? हमारा क्लाइंट आईपीओ ला रहा है या एफपीओ ला रहा है और उसके लिए मुझे एज ए एडवाइजर या कंसल्टेंट हायर करना चाहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। Acting as registered valuer, acting as insolvency professional in terms of Insolvency and Bankruptcy Code 2016, या एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज कि क्लाइंट के रूटीन के काम में उसको असिस्ट करना। तो ये सब किसके अंदर आती हैं? Management and other consultancy services. तो एक प्रैक्टिसिंग सीए इन सर्विसेज को दे सकता है। मैं तो प्रैक्टिसिंग सीए नहीं हूं, मेरे पास COP नहीं है, तो यदि मैं in my capacity as a chartered accountant, ध्यान दीजिएगा, in my capacity as a chartered accountant किसी एंटिटी को एज ए एडवाइजर या कंसल्टेंट सर्विसेज दे रहा हूं in relation to issue of securities, तो क्या मुझे deemed to be in practice माना जाएगा? बताइए, क्या मुझे deemed to be in practice मान लिया जाएगा? जी हाँ। तो यदि एक CA without holding certificate of practice, accounting, auditing, verification, certification, assistance in accounting practices, management and other consultancy services जो एक प्रैक्टिसिंग सीए दे सकता है, वो एक member without holding certificate of practice देखता है, तो हम उसको क्या मान लेंगे? हम उसको deemed to be in practice treat कर लेंगे। बट एक चीज का ध्यान रखिएगा, एक प्रैक्टिसिंग सीए आईसीएआई ने कहा broking, underwriting and portfolio management की सर्विसेज नहीं दे सकता। ब्रोकिंग, ब्रोकरेज का काम नहीं कर सकता, अंडरराइटर का काम नहीं कर सकता, पोर्टफोलियो मैनेजर का काम नहीं कर सकता। यह रोका गया है एक प्रैक्टिसिंग सीए को।
नाउ अब कॉन्सेप्ट तो है किस चीज का, member deemed to be in practice का, बट जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो अलग ही तरीके से आए हुए हैं। और वो तरीका क्या है, जो मेंबर इन्होंने क्वेश्चन में दिया ना वो प्रैक्टिसिंग सीए ही है। सिर्फ आपसे क्वेश्चन में यह पूछा गया क्या प्रैक्टिसिंग सीए ये मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज दे सकता है या ये मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज नहीं दे सकता, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए। जरा क्वेश्चन देखते हैं आप दो तीन। मिस्टर ए, ये कौन है? Practising CA, agree to select and recruit the personnel, conduct training program on behalf of a client. Client को आप एश्योरेंस सर्विसेज नहीं देते, कोई बात नहीं। क्या मैं as a practising CA management consultancy and other services render कर सकता हूँ अपने क्लाइंट्स को? हाँ, कर सकते हो। क्या personnel recruitment and selection management consultancy and other services की लिस्ट का पार्ट है? Yes, covered. तो क्या ये प्रैक्टिसिंग सीए कहीं से गिल्टी होगा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का? नहीं। बस as per section 2 subsection 2 clause 4, a member of the institute shall be deemed to be in practice when individually or in partnership with another CA for a consideration of remuneration received or to be received, render such other services as in the opinion of council may be rendered by a practicing CA. Council ने एक रिजोल्यूशन पास करके प्रैक्टिसिंग सीए के लिए management consultancy and other services की पूरी एक रेंज बताई है, और management consultancy and other services में personnel recruitment and selection include है। Therefore Mister A is not guilty of professional misconduct. अच्छा, कौन सी सर्विसेज है जो प्रैक्टिसिंग सीए नहीं दे सकता? बताओ जी। तीन हैं बहुत इंपॉर्टेंट प्रोहिबिटेड सर्विसेज।
कौन कौन से? नंबर एक ब्रोकिंग, नंबर दो अंडरराइटिंग, नंबर तीन पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। क्यों नहीं दे सकते? क्या प्रॉब्लम है? कोई थ्रेट आ रहा है क्या सामने? कोई थ्रेट आ रहा है क्या? जी, तो कौन सा थ्रेट आ रहा है सामने? हाँ जी, लवीश, बिनॉय, साक्षी, रोहित, मयंक, यदि आप क्लाइंट के शेयर्स में डीलिंग करते हैं तो क्या आप एज ए ब्रोकर उसकी एडवोकेसी करोगे या नहीं करोगे? इस कंपनी के शेयर बहुत अच्छे हैं, कंसिस्टेंट प्रॉफिट अर्न कर रही है, कंसिस्टेंट डिविडेंड डिक्लेरेशन है, ऑपरेटिंग रेवेन्यू बहुत अच्छा है, और आज तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है, और कल को ऑडिट कर रहे होगे जब, तब क्या होगा? प्रॉब्लम आएगी। तो क्या एडवोकेसी थ्रेट आ सकता है? आ सकता है। सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। आपका अपना इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो गया, आपकी ऑब्जेक्टिविटी बायस्ड हो सकती है, आपकी डिसीजंस, आपकी डिसीजंस वो बायस्ड हो सकते हैं, जजमेंट बायस्ड हो सकती है। तो पोर्टफोलियो अंडरराइटिंग एंड ब्रोकिंग ये सर्विसेज तो मना कर दी गई, प्रैक्टिसिंग सीए तुम नहीं दे सकते। ठीक है जी, देखते हैं। P, a chartered accountant in practice provides management consultancy and other services to his client. During 2024, looking to the growing needs of his client to invest in the stock market, he advised them on portfolio management services. ये प्रैक्टिस में है जहां पर इसने क्लाइंट के पोर्टफोलियो को मैनेज किया है। बताइए, क्लाइंट का पोर्टफोलियो मैनेज करोगे तो भाई साहब थ्रेट्स हैं, तो आईसीएआई की काउंसिल ने भी कुछ सोच समझकर इन तीनों सर्विसेज को बाहर रखा है, ऐसे ही थोड़ी कि हाँ चलो तीन बाहर करना है, पर्ची डाल लेते हैं और उन पर्ची में एक में निकली ब्रोकिंग, दूसरे में निकली अंडरराइटिंग, तीसरी पर्ची में निकला पोर्टफोलियो, चलो ये तीनों बाहर, बाकी कर लो। ऐसे थोड़ी है, लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस हैं। सो दैट्स वाई अब इस केस में क्या ये गिल्टी होगा? जी हर्षित, बिनॉय, रावत जी बिल्कुल सही। Mister P would be guilty of misconduct under Chartered Accountant 1949 as a practicing CA is not permitted to render the portfolio management services. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मई 19 का क्वेश्चन। नटराज प्रैक्टिस में है, accepted an assignment as advisor and consultant to the public issue. ठीक है, एज ए एडवाइजर और कंसल्टेंट का काम तो हम कर ही सकते हैं। Besides helping the company as an advisor, he also underwrite the public issue to the extent of 25% at a commission of 1%. Remaining share were underwritten by the bank and other financial institution at the same rate of commission. He contend कि ये तो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी वर्क है जो परमिटेड है। भाई साहब ये वाला तो परमिटेड है, advisory and consultant, but underwriting वाला ये परमिटेड नहीं है, ये नहीं आप कर सकते। Result guilty of professional misconduct. क्या आप नटराज साहब के व्यू से एग्री करते हैं? नो नो नो, हम स्ट्रांगली डिसएग्री करते हैं। तो नटराज जी आप गिल्टी हैं प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के। Nataraj would be guilty of misconduct under the Chartered Accountant Act as a practicing CA is not permitted to render the underwriting services. MTP March 24 का question. CA Gyan is a chartered accountant in practice and also an engineer by qualification. Engineer भी हो आप। He wants to pursue a registered valuer course and work as a registered valuer for the plant and machinery under the Companies Act 2013.
Comment on above with reference to the provisions of Chartered Accountant Act 1949. Valuer financial assets के बनते हो तो समझ में आता है, प्लांट एंड मशीनरी के वैल्यूअर आप बनते हैं, ये कहकर कि मेरी तो इंजीनियरिंग की क्वालिफिकेशन है, ये समझ में नहीं आता। एज सच स्पेसिफिकली तो कहीं नहीं लिखा। Pursuant to section 2 subsection 2 clause 4 council ने रिजोल्यूशन पास किया management consultancy and other services का, जिसमें आप वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स की services acting as registered valuer की सर्विसेज दे सकते हो। तो वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज और फाइनेंशियल असेट आप वैल्यू कर सकते हो, not the plant and machinery, not the plant and machinery. अच्छा, एक आपने कहा आप रजिस्टर्ड वैल्यूअर का कोर्स करना चाहते हो सीए की प्रैक्टिस के साथ, उसके रिलेशन में ना जब क्लॉज 11 पढ़ेंगे आगे जाकर आएगा ये प्रोविजन, रेगुलेशन 190 ए है हमारी, रेगुलेशन 190 ए, आगे जाकर आप पढ़ेंगे इसको क्लॉज नंबर 11 के साथ। कहां गया क्लॉज 11, ये रहा रेगुलेशन 190 ए। तो यदि आप किसी कोर्स को करना चाहते हो तो उसकी आपको इजाजत दी गई है। तो ये तो लेटर ऑन डिस्कस करेंगे, बट आंसर में रेगुलेशन 190 ए का रेफरेंस इन्होंने दिया है। Members are generally permitted for attending any class और अपीयरिंग फॉर एनी एग्जामिनेशन। तो यदि आप रजिस्टर्ड वैल्यूअर का कोर्स करना चाहते हो तो उसके लिए आपको कोई प्रायर परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि काउंसिल ने इस चीज की जनरल परमिशन रेगुलेशन 190 ए के अंदर दी हुई है। रेगुलेशन 190 ए आपको लेटर ऑन कराऊंगा क्लॉज 11 के साथ। So it is not permissible for a chartered accountant in practice to work as an engineer or valuer in plant and machinery simultaneously. अच्छा, स्क्रीन जब मूव अप डाउन हो रही है तो ब्लर हो रही है, ओके, धीरे धीरे अप डाउन करेंगे फिर। हम्म, वो ट्रांसमिशन में शायद सिग्नल नहीं जा पाते होंगे इतना, धीरे धीरे करेंगे। चलो, अच्छा, अब इसमें एक प्रोविजन मैंने और ऐड किया है। वैसे ये रेगुलेशन 191 के साथ आगे दोबारा कराऊँगा आपको, रेगुलेशन 191 के साथ, बट मैंने यहाँ पर भी इसको ऐड कर दिया। Section 2 subsection 2 clause 4 and regulation 191, ये भी क्लॉज 11 के साथ ही आप पढ़ेंगे regulation 191। A member shall be deemed to be in practice if in his professional capacity, not personal, not as a employee. यदि मैं प्रोफेशनल कैपेसिटी में as a liquidator, trustee, executor, arbitrator, administrator, receiver, adviser या कोस्टिंग फाइनेंशियल टैक्सेशन मैटर का रिप्रेजेंटेटिव की कैपेसिटी में काम करता हूँ, मेरी पर्सनल कैपेसिटी में करूँ, पर्सनल कैपेसिटी का मतलब बिना कंसीडरेशन के, या in my capacity as a employ करूँ, ठीक है, तो आप एम्प्लॉयमेंट की कैपेसिटी में है, फिर आपको प्रैक्टिस में नहीं माना जाएगा। बट यदि आप अपनी प्रोफेशनल कैपेसिटी में फॉर ए कंसीडरेशन किसी ऑर्गेनाइजेशन में एज ए लिक्विडेटर या trustee, executor, arbitrator, administrator, receiver, adviser या representative for costing financial taxation matter position accept करते हैं, तो आपको deemed to be in practice मान लिया जाएगा। या सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट या कोर्ट ऑफ लॉ ने आपकी अपॉइंटमेंट की है कोई, और आप एज ए सेक्रेटरी काम कर रहे हैं, अनलेस आपकी employment salary cum full time basis पर, तो यदि सेंट्रल गवर्नमेंट ने या स्टेट गवर्नमेंट ने आपको किसी पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए एज ए सेक्रेटरी अपॉइंट किया या आपको कोई और एम्प्लॉयमेंट दी, आपको कहा आपको एज ए मीडिएटर काम करना है 2 महीने के लिए, एक्स वाई जेड की डायरेक्शन में काम करना है, फुल टाइम बेसिस पर 5 लाख रुपए पर मंथ की सैलरी देंगे, 5 लाख रुपए पर मंथ की सैलरी दे देंगे आपको, फुल टाइम मुझे देना है, फिर तो मैं प्रैक्टिस में नहीं माना जाऊँगा। In that case I will not be considered to be in practice, मुझे प्रैक्टिस में कंसीडर नहीं किया जाएगा। आ, हाँ जी रोहित, ये मई 24 के एग्जाम में भी आया था, तो इसलिए मैंने इसको सेक्शन 2 के साथ भी डाल दिया। वैसे इसको फर्दर सेक्शन, अ, क्लॉज 11 के साथ हम दोबारा स्टडी करेंगे, क्लॉज 11 में। तो अभी दो चीजें इस पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर कवर हुई हैं। क्या क्या? यदि एक मेंबर अपनी प्रोफेशनल कैपेसिटी में, not in the capacity as a employee, not in the capacity personal capacity, यदि वो प्रोफेशनल कैपेसिटी में as a liquidator, arbitrator, executor, trustee, administrator, representative for costing, taxation, financial matter कोई वर्क एक्सेप्ट करता है, या any appointment if made by the central government, state government और बाय कोर्ट, और एक्ट एज ए सेक्रेटरी, यदि उसकी employment salary cum full time base है, सैलरी देंगे और फुल टाइम देना पड़ेगा, तो फिर आप प्रैक्टिस में नहीं हो। लेकिन आपको पार्ट टाइम बेसिस पर रखा गया है या आपको प्रोफेशनल फीस दी गई है, तो आप प्रैक्टिस में मान लिए जाओगे। तो देखो, मान लेते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने मिस्टर एक्स को एक पोजीशन ऑफर की है सैलरी बेसिस पर full time, part time, professional fees. इन दोनों केसेस में इसको deemed to be in practice मान लिया जाएगा, इस केस में इसको एम्प्लॉयमेंट में माना जाएगा। सैलरी और फुल टाइम क्लियर है, फुल टाइम बेसिस पर सैलरी पर काम कर रहे हो तो आप एम्प्लॉयमेंट में हो, आप deemed to be in practice में हो ही नहीं सकते।
ये है हमारा सेक्शन टू सब सेक्शन टू। अब इसके बाद एक छोटा सा प्रोविजन और कर देंगे, फिर लेंगे ब्रेक। हाँ जी रोहित, ये क्वेश्चन एग्जाम में गलत हो गया, कोई बात नहीं, अब नवंबर 24 में आ जाए तो गलत मत करना, पास्ट को भूल जाओ, फ्यूचर का ध्यान रखो बस। Members to be known as the chartered accountant. Every member of ICAI जो प्रैक्टिस में है, जो प्रैक्टिस में है, shall use the designation chartered accountant. आप अपने ऑफिस जाते हैं आर्टिकलशिप के लिए और उस आर्टिकलशिप के दौरान आपने अलग-अलग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के ऑफिस भी विजिट किए होंगे। क्या आपने किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफिस के बाहर जो नेम बोर्ड है या नेम प्लेट लगी हुई है, क्या वहां पर चार्टर्ड अकाउंटेंट वर्ड्स के अलावा कोई और वर्ड देखा? जैसे tax expert, corporate law adviser, management consultant, corporate law consultant, क्या ऐसे वर्ड कभी देखे हैं? नेवर, नेवर। क्यों? एक प्रैक्टिसिंग सीए सिर्फ और सिर्फ चार्टर्ड अकाउंटेंट डेजिग्नेशन ही यूज कर सकता है। ये डिस्क्रिप्शन है हमारी सर्विसेज का। फुल वर्ड, फुल सीए नहीं, चार्टर्ड अकाउंटेंट। सीए तो एक एब्रीवेशन हो गई जो नाम से पहले लगाते हो प्रीफिक्स, वो तो कोई भी सीए लगा सकता है, any member. Members, uh, prefix CA is allowed to be used by any member. तो any member can use the prefix CA. Members जो प्रैक्टिस में नहीं है उनके पास ऑप्शन है, मे चाहे तो चार्टर्ड अकाउंटेंट डेजिग्नेशन यूज करें और चाहे तो ना करें। क्या एक मेंबर जो दूसरे इंस्टीट्यूट की Membership भी है उसके पास, he is also having the degrees of recognized, uh, universities, institutions, क्या वो अपने विजिटिंग कार्ड पर उन डिग्रीज को, क्वालिफिकेशंस को, Membership को यूज कर सकता है? कर सकता है, लेकिन ध्यान रखिएगा डेजिग्नेशन सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए? Chartered accountants.
Recognized degrees और qualifications and memberships of the professional bodies allowed to be mentioned on visiting cards, letterheads, etc. एक स्पेशल प्रोविजन है मर्चेंट बैंकर और adviser to an issue. ICAI के मेंबर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं under the SEBI regulation as category 4 merchant banker and as adviser और कंसल्टेंट काम कर सकते हैं। कंपनी के ऑफर डॉक्यूमेंट में सीए का नाम, सीए का एड्रेस, सीए की फर्म का नाम अंडर द कैप्शन एडवाइजर और कंसल्टेंट दिया जा सकता है, बट बहुत बड़ा बड़ा हाईलाइट नहीं करना, shall not appear prominently, prominently appear नहीं होना चाहिए। तो ये सेक्शन 7 के प्रोविजन है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे, एज सच इंपॉर्टेंट भी नहीं है और कभी कोई क्वेश्चन आया भी नहीं, बट कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। एक प्रीफिक्स का सी ए राम अवतार prefix, A C A, F C S, M B A, B com, M com, जो मर्जी डिग्रियाँ लिखो जो रिकॉग्नाइज्ड है। फर्म का नाम लिखो R V and associates, Ram Avtar and associates. नीचे डेजिग्नेशन डालिए full chartered accountants. So prefix कोई भी सीए यूज कर सकता है, चाहे सर्विस में है, चाहे प्रैक्टिस में है और अदरवाइज। डेजिग्नेशन सिर्फ और सिर्फ चार्टर्ड अकाउंटेंट यूज किया जा सकता है। Degrees, membership, qualifications of recognised universities, institutes अपने लेटर हेड पर, विजिटिंग कार्ड पर दी जा सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ जी, एक लिस्ट बनवा दो कहां कहां नाम दे सकते हैं, कहां कहां नहीं, मतलब समझा नहीं, कहां कहां नाम दे सकते हैं का।
अभी तो बड़े सारे प्रोविजन आने हैं, कहां कहां नाम दे सकते हैं, जैसे ऑफर डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हो, अभी आएगा आगे क्लॉज 6 और 7, तब बात करेंगे। अभी तो शुरुआत हुई है, अभी तो शुरुआत हुई है, ठीक है। So this is all about section number 7। अब लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद सेक्शन 27, केवाईसी नॉर्म्स और एक डिसिप्लिनरी प्रोसीजर, तीन प्रोविजन है जो हमारे आज के शेड्यूल के बचे हुए हैं, वो लेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। चलिए जी स्टार्ट करते हैं next topic, and that is a very important topic जो कमिंग एग्जाम में जिसका क्वेश्चन पूछा जा सकता है और बड़ा ही आसान टॉपिक है, maintenance of branch office, section 27। अ, मयंक, जो टॉपिक मई 20, अच्छा वो दोबारा बता दूं, लीजिए। चलो तब तक कुछ बच्चे ब्रेक से आए भी नहीं होंगे, डिस्कस कर लेते हैं। देखो सेक्शन 2 सबसेक्शन 2 क्लॉज 4 जो कहता है कि एक member deemed to be in practice होगा यदि वो management and consult management and other consultancy services render करता है। नाउ अब इसी के रेफरेंस में एक प्रोविजन जो कंबाइंड स्टडी से बना section 2 subsection 2 clause 4 of chartered accountant act 1949 and regulation number 191 of chartered accountant regulations 1988, ये कहता है कि यदि मैं, मेरे पास सीओपी नहीं है बट दो पार्टीज के बीच में आपस में झगड़ा हो रहा है और मुझे आर्बिट्रेटर अपॉइंट करना चाहते हैं वो, या कोई कंपनी अंडर लिक्विडेशन है वो मुझे अपना लिक्विडेटर बनाना चाहती है, तो यदि एक पर्सन को जो आईसीएआई का मेंबर है लेकिन सीओपी होल्ड नहीं करता, वो अपनी प्रोफेशनल कैपेसिटी में, प्रोफेशनल कैपेसिटी में, not in personal, not as a employ, either as a liquidator, arbitrator, trustee, executor, administrator, receiver, advisor या as representative for costing, financial, taxation matter act करता है, तो हम उसको deemed to be in practice मान लेंगे। As per section 2 subsection 2 clause 4 read with regulation 191, a member shall be deemed to be in practice if he in professional capacity, not in his personal capacity or capacity as an employee, act as a liquidator, trustee, executor, arbitrator, administrator, receiver, advisor or representative. या एक पर्सन को सेंट्रल गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने या किसी कोर्ट ने किसी पोजीशन पर अपॉइंट किया और उसकी जो ये अपॉइंटमेंट है ये आपको सैलरी मिलेगी और आपको फुल टाइम काम करना पड़ेगा, तब तो उसको deemed to be in practice नहीं मानेंगे। लेकिन यदि आपकी employment salary cum full time basis पर नहीं है, आपको फुल टाइम नहीं आना, आपको सैलरी नहीं मिलेगी, आपको प्रोफेशनल फीस मिलेगी, आपको सैलरी मिलेगी लेकिन आपको पार्ट टाइम आना है, तो फिर हम उसको deemed to be in practice मान लेंगे। लेकिन यदि आपको फुल टाइम सैलरी बेसिस पर इस अपॉइंटमेंट पर काम करना होगा तो कैसे प्रैक्टिस में मान लें, तुमने तो फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट में डाल दिया मेरे को। या एज ए सेक्रेटरी काम कर रहे हो आप और अगेन सैलरी ले रहे हो और फुल टाइम काम कर रहे हो, फुल टाइम, पार्ट टाइम नहीं है, तो आपको एम्प्लॉयमेंट में माना जाएगा। लेकिन आप सैलरी नहीं ले रहे, आप फुल टाइम बेसिस पर काम नहीं कर रहे, तो आपको deemed to be in practice मान लिया जाएगा। सो, यदि एम्प्लॉयमेंट है by central government, state government और बाय एनी कोर्ट और एक्ट एज अ सेक्रेटरी, कैसे? सैलरी प्लस फुल टाइम, तो तो एम्प्लॉयमेंट होगी, अदरवाइज सैलरी कम फुल टाइम नहीं है तो deemed to be in practice.
Should he government employee और प्राइवेट एम्प्लॉय, डिपेंड करेगा कहां पर उसको एंगेज किया गया है। जैसे कई बार क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट किसी इन्वेस्टिगेशन के लिए किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर भी as a inspector, as a investigator appointment कर सकती है। पढ़े हैं आपने इंस्पेक्शन इन्वेस्टिगेशन के provision section 207 onwards company law के अंदर। तो बिना सेक्शन 207 ऑनवर्ड्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है इन्वेस्टिगेशन की, वहां पर वो किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट को भी इन्वेस्टिगेशन की जिम्मेदारियां दे सकते हैं और वो किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। यदि इन्वेस्टिगेशन का क्राइटेरिया ये है कि आपको सैलरी मिलेगी और फुल टाइम बेसिस पर काम करना है, तो सिंपल हो गया ना, मैं एम्प्लॉय बन गया मैं तो। लेकिन यदि मेरा क्राइटेरिया सैलरी कम फुल टाइम नहीं है, मैं प्रोफेशनल कैपेसिटी में जा रहा हूं, प्रोफेशनल फीस ले रहा हूं, then it will be a deemed to be in practice. ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Section 27, maintenance of branch office. Branch office पर जाने से पहले ऑफिस की बात कर लेते हैं। ऑफिस क्या होता है? एनी प्लेस जहां पर फर्म का नेम बोर्ड लगाया गया है वो ऑफिस है, और any other place which is described as office, किस पर? On office documents like letter heads, then that is a office. So a place where name board of the firm is fixed or a place which is described as office on office document like letterheads, envelopes, invoices, etc., तो उसे ऑफिस मान लेंगे। अच्छा, अब बात आती है, आप अपनी फर्म की, फर्म की नेम बोर्ड ऑफिस के बाहर लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। क्या आप अपनी फर्म की नेम बोर्ड अपने रेजिडेंस के बाहर भी लगा सकते हैं? आउटसाइड योर रेजिडेंस? जवाब है नो। आउटसाइड द रेजिडेंस आप अपने पर्सनल इंडिविजुअल नेम का नेम बोर्ड या नेम प्लेट लगा लो, लेकिन फर्म के नाम की नेम बोर्ड या नेम प्लेट नहीं लगाई जा सकती। सो फर्म के नाम की नेम प्लेट या name board, it is not permitted.
Name board of the firm is not allowed to be used at the residence. However, name board of individual member is permitted at the residence. At the residence. अब आगे बढ़ते हैं और ब्रांच ऑफिस का कॉन्सेप्ट है जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है। देखो, कंपनी ने, कंपनी कह रहा हूं, सीए फर्म है एक, आरवीएम एंड एसोसिएट्स, उनका करोल बाग दिल्ली में ऑफिस है। क्या आरवीएम एंड एसोसिएट्स विलिंग है to open another offices? Section 27 कहता है खोल लो, जितने मर्जी ऑफिस खोलो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, we do not have any problem in opening another office, but एक कंडीशन है, every such another office must have a separate incharge. और ये जो सेपरेट इंचार्ज है ये कौन होगा? ये एक chartered accountant associated either as a partner or employee may or may not have COP. ICAI का member either associated as partner or as employee may or may not have certificate of practice. तो ऐसे पर्सन को आपको अपने ऑफिस का इंचार्ज बनाना होगा और ये रिक्वायरमेंट तब फुलफिल मानी जाएगी ये इंचार्ज इस ऑफिस को अटेंड करेगा मिनिमम 182 डेज के लिए, या रेजिडेंस रखेगा इस सिटी में जहां पर ये दूसरा ऑफिस आपने खोला है फॉर मिनिमम 182 डेज, मिनिमम 182 डेज के लिए।
तो हम मानेंगे कि सेपरेट इंचार्ज की कंडीशन आपने पूरी कर दी। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट, क्या एक प्रैक्टिसिंग सीए या एक firm of chartered accountant India में अपने ब्रांच ऑफिसेस ओपन कर सकती है? यस, कर सकती है। Is there any limit? No, कोई लिमिट नहीं है। Is there any requirement to be fulfilled? Yes, every such office must have a separate in charge who is a member of ICAI, may or may not hold certificate of practice, may be associated as partner or employee, and should attend the office for a minimum period of 182 days or reside in the city where the office is located for a minimum period of 182 days. तो हम सेपरेट इंचार्ज की कंडीशन फुलफिल्ड मानेंगे। बट इसकी दो एक्सेप्शन है। जब मैं कह रहा हूं एक्सेप्शन, इसका मतलब separate incharge not required, separate incharge नहीं चाहिए। यदि आप सेकंड ऑफिस ओपन कर रहे हैं सेम प्रीमाइसिस में, अभी मेरा ऑफिस था करोल बाग गर्ग प्लाजा नाम की बिल्डिंग में सेवेंथ फ्लोर पर ऑफिस नंबर 702, कैबिन नंबर 702। नाउ अब ये ऑफिस छोटा पड़ रहा था, मैंने इसी गर्ग प्लाजा में करोल बाग में थर्ड फ्लोर के ऊपर ऑफिस नंबर 306 और ले लिया। एक ही बिल्डिंग में ऊपर नीचे ऑफिस है तो सेपरेट इंचार्ज नहीं चाहिए। और, और ध्यान देना, सिर्फ दूसरे ऑफिस, सेकंड ऑफिस के लिए ये एग्जम्पशन दे रहे हैं हम आपको। और सेम सिटी मैंने दूसरा ऑफिस नेताजी सुभाष प्लेस पर ट्विन टावर्स के अंदर ऑफिस लिया, दिल्ली के अंदर ही है, सेम सिटी में, तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई सेपरेट इंचार्ज नहीं चाहिए। और within 50 kilometres from local limits of first office, पहले ऑफिस की लोकल लिमिट के 50 किलोमीटर के दायरे में, ये है मेरा फर्स्ट ऑफिस, ये फर्स्ट ऑफिस, ये है इसकी म्युनिसिपल लिमिट्स। यहां तक। मैंने ऑफिस खोला है दूसरा, कहां पर? गाजियाबाद में। गाजियाबाद ऑफिस से ऑफिस का डिस्टेंस ये है, मान लीजिए 51 किलोमीटर, बट फर्स्ट ऑफिस की म्युनिसिपल लिमिट से गाजियाबाद के सेकंड ऑफिस का डिस्टेंस है लेट्स से 15 kilometre, just for example. Law क्या कहता है? आपका सेकंड ऑफिस है within 50 kilometre from the municipal limits या local limit of first office. तो क्या मुझे ऑफिस टू ऑफिस देखना है? नहीं, मुझे फर्स्ट ऑफिस की म्युनिसिपल लिमिट से सेकंड ऑफिस तक का फासला देखना है। तो ये फासला है 15 किलोमीटर का सिर्फ। तो क्या सेपरेट इंचार्ज चाहिए? बताइए, यस या नो? क्या सेपरेट इंचार्ज की रिक्वायरमेंट आएगी सेकंड ऑफिस के लिए? जवाब आता है, बिल्कुल सही जवाब है लविश आपका, separate incharge not required. Right Saumya, बिल्कुल सही जवाब, सेपरेट इंचार्ज नहीं चाहिए। अच्छा, लेकिन यदि ये डिस्टेंस लोकल लिमिट से लेकर सेकंड ऑफिस का डिस्टेंस ये मोर देन 50 किलोमीटर होता तो, तो सेपरेट इंचार्ज चाहिए।
तो सेपरेट इंचार्ज चाहिए था। तो तीन चीजें ध्यान रखिएगा। नंबर एक, आपने सेकंड ऑफिस ओपन किया है सेम प्रीमाइसिस में। नंबर दो, आपने ऑफिस ओपन किया है सेम सिटी में। नंबर तीन, आपने ऑफिस ओपन किया है फर्स्ट ऑफिस की म्युनिसिपल लिमिट से सेकंड ऑफिस का जो डिस्टेंस है वो 50 किलोमीटर का है, बस इसके अंदर अंदर है, तो आपको सेपरेट इंचार्ज नहीं चाहिए। और इस पर्पस के लिए मुझे एक चीज बताइए, मुंबई एंड मुंबई सबर्ब, बाहरी इलाका, कोलकाता एंड हावड़ा, चेन्नई, चेन्नई सबर्ब, दिल्ली एंड दिल्ली एनसीआर, जिसमें गाजियाबाद, नोएडा, गुरुग्राम, फरीदाबाद और शहर भी आ जाते हैं कुछ। ये सेम सिटी है या डिफरेंट सिटी है? Mumbai, Mumbai suburb, Delhi, Delhi NCR, Chennai, Chennai suburb, Kolkata and Howrah. Geographical, uh, question हो गया ये, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड नहीं है, बट क्वेश्चन आए हुए हैं तो मैंने इसीलिए इसको भी डिस्कशन में डाल लिया। बताओ ये सेम सिटी माने जाएँगे या डिफरेंट सिटी माने जाएँगे? हर्षित, सही रिप्लाई है बेटा आपका, they will be considered as different cities, different city, same city नहीं माना जाएगा। हाँ जी बिनॉय, हम्म। क्या मैं सही प्रोनाउंस कर रहा हूं? आपका नाम बिनॉय ही है या कई बार जैसे विनय होता है तो विनय में वी की जगह बी लिख दिया, बिनय, बिनॉय है या बिनय? बिनॉय वैसे क्योंकि मेरे को एकदम कोलकाता के नाम से याद आ गया, वहां पर इस तरह से नाम होते हैं। चलिए बढ़े आगे। ये हो गई एक एक्सेप्शन। नंबर दो, दूसरी एक्सेप्शन बिने, ओके बिने चौधरी, तो हमें बिनॉय गलत बोल रहा था फिर। अच्छा, दूसरी एक्सेप्शन क्या है? जो मेंबर हिली एरिया में प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो during winter season, during the winter season for a period of 3 month, for a period of 3 month अपना एक ऑफिस प्लेन एरिया में ओपन कर सकते हैं विथ सम कंडीशंस। कंडीशंस क्या है? विंटर की कमेंसमेंट से पहले एंड ऑफिस क्लोजर के टाइम पर आप आईसीएआई को इंटीमेशन देंगे कि आप ऑफिस ओपन कर रहे हैं, आप ऑफिस क्लोज कर रहे हैं। नंबर 2, आपका मेन ऑफिस वो इस विंटर सीजन के दौरान भी ओपन रहेगा और सारी कॉरेस्पॉन्डेंस उस ऑफिस पर भी चलती रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें, आप मेन ऑफिस भी ओपन रख सकते हैं। प्लेन एरिया के ऑफिस पर, प्लेन एरिया में जो ऑफिस खोला है उसके बाहर नेम बोर्ड सिर्फ इन 3 महीनों के लिए लगाया जाएगा। प्लेन एरिया में जो ऑफिस है ये आपका ओपन रहेगा सिर्फ और सिर्फ 3 महीनों में, और इसको एज ए प्रिंसिपल ऑफिस कभी भी नहीं माना जाएगा। तो विंटर सीजन की प्रॉब्लम्स को देखते हुए जो मेंबर हिली एरिया में प्रैक्टिस करते हैं, for a period of 3 month they can open another office in plain area for a period of 3 month, but subject to compliance of these condition. तो आपने दूसरा ऑफिस खोला, कोई सेपरेट इंचार्ज आपको नहीं चाहिए। जब आपने ऑफिस हिली एरिया में थे आपका प्रिंसिपल ऑफिस, तो आपने प्लेन एरिया में अपना दूसरा ऑफिस खोला है। चलिए, ये थे हमारे कॉन्सेप्ट। तो अब एक बार इन चीजों को बुक में से रीड करते हैं, फिर इसके क्वेश्चंस देख लेंगे। A member in practice can open any number of branches in India, provided every branch has a separate in charge जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है and associated either as a partner or employee, may or may not hold certificate of practice.
Requirement of section 27 shall be satisfied only when the concerned member is actively associated with that office. और ये association it will be deemed to exist only if member reside in the place where the office is situated for a period of not less than 182 days in a year or attend the said office for a period of not less than 182 days in a year. Exceptions. Exception. दो exception है. Exception 1, member practicing in hilly area may open a temporary office in the plain area during the winter season for a period of 3 months without having separate in charge, subject to fulfillment of prescribed conditions. Condition number 1, name board of the firm to be displayed on the plain displayed at temporary office only during these 3 months. Temporary office should not be mentioned as place of business on office document. Regular office need not be closed and all correspondence may continue at that office. Before commencement of every winter and at the close of such temporary office, it is obligatory on the part of the member to inform ICAI. Exception number 2. Second office can be opened without separate in charge if located in same premises in which the first office is situated. If the second office is located in same city, second office is located within 50 kilometer from the municipal limits of first office. First office city A में, यहां पर सिटी ए की म्युनिसिपल लिमिट खत्म होती है और ये सेकंड ऑफिस है। Situation 1, distance from city A to city B, first office से second office 70 kilometre, office to office नहीं देखेंगे। सिटी ए की म्युनिसिपल कमेटी की लिमिट से सेकंड ऑफिस का distance 45 kilometre, it is within 50 kilometre, separate incharge not required. Office to office नहीं देखेंगे, म्युनिसिपल लिमिट से ऑफिस का distance 55 kilometre, separate incharge required होगा। और सेपरेट इंचार्ज कौन होगा? सीए, ईदर पार्टनर या एम्प्लॉय, सीओपी हो अच्छी बात है, नहीं हो तो भी कोई बात नहीं। May or may not hold certificate of practice. And As per regulation number 189 of the Chartered Accountant Regulations 1988, यदि कोई भी मेंबर कोई ऑफिस ओपन कर रहा है या क्लोज कर रहा है तो ओपनिंग या क्लोजिंग के within 1 month an intimation is to be given to the council of ICAI. ये था हमारा सेक्शन नंबर 27। अब देखते हैं इसके questions. Mister G, a chartered accountant in practice as a sole proprietor, has an office in Mumbai near the Church Gate. Office है मुंबई में, near Church Gate. Due to increase in professional work, he opened another office in suburb of Mumbai, which is 80 kilometer away from the municipal limit of the city. First office, ये उसकी municipal limit, second office municipal limit से सेकंड ऑफिस 80 किलोमीटर है। क्या सेपरेट इंचार्ज रिक्वायर्ड होगा? Yes. For running the new office he employs 3 retired income tax officer. गलत। कौन होना चाहिए बताओ जरा जल्दी से। सेपरेट इंचार्ज होगा जरूरी है, क्योंकि म्युनिसिपल लिमिट से सबर्ब में जो दूसरा ऑफिस ओपन किया वो 80 किलोमीटर दूर है, तो सेपरेट इंचार्ज चाहिए। और चाहिए तो कौन चाहिए? सीए चाहिए, राइट साक्षी? हाँ बिल्कुल सही हर्षित, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का गिल्टी तो होगा ही होगा। आईसीएआई का मेंबर होना चाहिए, पार्टनर या एम्प्लॉय होना चाहिए, मे और may not hold certificate of practice. Right Lavish, Harshit, बिल्कुल सही जवाब। Since the second office is situated beyond 50 kilometer of municipal limit of Mumbai city, he would be liable for committing a professional misconduct.
मई 18 का question. M and Company, a sole proprietor chartered accountant firm in practice with an office in a busy belt of a city, had great difficulty in regularly attending to the consultancy need of his client who are mostly located in industrial cluster in a nearby outskirt area situated at a distance of 26 kilometer from the office. पहला ऑफिस सिटी में, क्लाइंट है इंडस्ट्रियल क्लस्टर के अंदर, client. The proprietor managed both the office and the facilitation center. अच्छा नहीं नहीं, फैसिलिटेशन सेंटर ओपन किया उसने। To mitigate the difficulty and to have ease of business, a facilitation center was opened in the industrial cluster. और प्रोप्राइटर ही दोनों को मैनेज कर रहा है, कोई इंटीमेशन नहीं दी गई आईसीएआई को। डिस्टेंस कितना है? 26 किलोमीटर ऑफिस टू ऑफिस। जब ऑफिस टू ऑफिस का डिस्टेंस ही 26 किलोमीटर का है, ओनली 26 किलोमीटर, तो फर्स्ट ऑफिस की म्युनिसिपल लिमिट से सेकंड ऑफिस का डिस्टेंस कितना होगा? ऑफिस टू ऑफिस 26 है तो म्युनिसिपल लिमिट से सेकंड ऑफिस का डिस्टेंस तो ऑफ कोर्स लेस देन 26 होगा, हाँ या ना? लेस देन 26 होगा ना? Yes, and it is less than 50। Separate incharge नहीं चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है यदि आप दोनों ऑफिस को मैनेज कर रहे हैं तो, राइट? अच्छा, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम क्या है? हाँ, विद इन लिमिट तो है, लेस देन 50 है, right Sakshi, Vinay, but problem क्या है? प्रॉब्लम रेगुलेशन 189 का वायोलेशन कर दिया। क्या है रेगुलेशन 189? कोई भी ऑफिस ओपन करते हो तो within 1 month of opening of office an intimation is to be given to ICAI. आपको आईसीएआई को एक इंटीमेशन देना था जो आपने नहीं दिया, तो रेगुलेशन 189 का वायोलेशन कर दिया है, जिस कारण से ये पर्सन गिल्टी होगा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का।
Though there is no problem in managing both the office, but misconduct arise due to non-intimation to Council of ICAI. Intimation नहीं दिया, रेगुलेशन 189 की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं की। Next question, May 19. Mister K, a chartered accountant in practice as a sole proprietor at Chennai, office है सबर्ब में, लो जी ऑफिस सबर्ब में है, Chennai suburb. Due to increase in income tax assessment work, he open another office near income tax office जो सिटी में है और 30 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। ऑफिस टू ऑफिस का डिस्टेंस 30 किलोमीटर का है। क्या सेपरेट इंचार्ज की रिक्वायरमेंट अराइज होगी? Whether there is a requirement of separate in charge? नहीं, separate in charge not required. For running the new office, he employed a retired income tax commissioner जो चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है। कोई फर्क ही नहीं पड़ता, सेपरेट इंचार्ज चाहिए ही नहीं हमें। आप जिसको मर्जी रखे, रखे ना रखे, चाहे इनकम टैक्स कमिश्नर को रखो, चाहे रिटायर्ड इनकम टैक्स कमिश्नर को रखो, चाहे सीए को रखो या ना रखो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एज सच सेपरेट इंचार्ज की रिक्वायरमेंट ही नहीं थी। आप अपने ऑफिस की एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जिसको मर्जी रखिए और या खुद मैनेज करिए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। As the distance between new office and municipal limit of suburb is less than 50 kilometer, Mister K would not be liable for any misconduct. However, he is bound to declare इनमें से मेन ऑफिस कौन सा होगा, सबर्ब वाला या सिटी वाला, वो बताना ही पड़ेगा, क्योंकि म्युनिसिपल लिमिट फर्स्ट ऑफिस की देखी जाती है, मेन ऑफिस की। MTP March 21. Mister Z, newly qualified chartered accountant, started his practice in February 24 by setting up an office at the hill station Kodaikanal. Initially, since he was getting very less assignment, he decided to set up a temporary office in Madurai at 100 kilometers from the main office. As planned, he took an office space on rent for the month of December, January, February. Regular office close नहीं किया और दोनों का इंचार्ज है। हिली एरिया से प्लेन एरिया में आते हुए डिस्टेंस मैटर नहीं करता।
Mrs A, another newly qualified chartered accountant who is also in practice in Madurai, came to know about the new office of Mr. Z. Thinking that he could be a potential competitor, she informed the institute stating that Z is violating the provisions of the Chartered Accountant Act 1949. बताओ क्या Z वायोलेट कर रहा है? Assuming that all other condition as stated under section 27 with respect to opening a office in plain area are fulfilled, no violation at all, no violation. देखो उसने तीन महीने के लिए ओपन किया, रेगुलर ऑफिस क्लोज नहीं किया, टेम्पररी ऑफिस खोला है, मेन ऑफिस उसका हिल स्टेशन में है। तो मान लो आईसीएआई को उसने इंटीमेशन दे दी, नेम बोर्ड टेम्पररी ऑफिस पर सिर्फ दिसंबर जनवरी फरवरी में लगाया और रेगुलर ऑफिस को बंद नहीं किया, टेम्पररी ऑफिस को प्लेस ऑफ बिजनेस की तरह से ट्रीट नहीं किया अपने ऑफिस डॉक्यूमेंट के ऊपर। तो assuming that all other conditions are complied with, no misconduct arise on part of Mister Z. No penal action needs to be taken on the basis of complaint registered by Mrs. A as Mr. Z is not guilty of professional misconduct. MTP नवंबर 21 का क्वेश्चन है। गौतम महावीर पार्टनर है सीए फर्म के, एक इंचार्ज है हेड ऑफिस का और दूसरा इंचार्ज है ब्रांच का। ब्रांच म्युनिसिपल लिमिट से 80 किलोमीटर दूर है, कोई दिक्कत नहीं है, एक में गौतम है एक में महावीर है, दो ब्रांचेस, एक में गौतम एक में महावीर, दोनों चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, तो दोनों पार्टनर हैंडल कर रहे हैं एक एक ब्रांच को। नेम बोर्ड लगाया फर्म का दोनों प्रीमाइसिस पर, लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आप फर्म का नेम बोर्ड दोनों प्रीमाइसिस में लगा सकते हैं। रेजिडेंस पे भी लगा दिया, ये गलत है। रेजिडेंस पर आप नेम बोर्ड नहीं लगा सकते, रेजिडेंस पर आप अपनी सिर्फ और सिर्फ एक नेम प्लेट लगा सकते हैं, नेम बोर्ड नहीं लगा सकते फर्म का। यहां पर आपने गलती कर दी। Gautam and Mahavir are guilty of misconduct as name board of the firm can not be put in place of residence.
बस जी, ये क्वेश्चन थे सेक्शन 27 के ऊपर। अब एक छोटा सा टॉपिक है केवाईसी नॉर्म्स का, नो योर क्लाइंट। थ्योरेटिकल है। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फाइनेंशियल इंडस्ट्री को अपनी सर्विसेज दे रहा है और खुद भी फाइनेंस से डील करता है। तो जैसे बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर under the requirements of regulatory bodies like RBI and all over the world, जितनी भी फाइनेंशियल रेगुलेटरी बॉडीज हैं उनकी एक रिक्वायरमेंट है कि आप अपने क्लाइंट के केवाईसी नॉर्म्स को फुलफिल करें। तो कंसीडरिंग दीज एस्पेक्ट, आईसीएआई की काउंसिल ने भी कहा कि chartered accountants who are in practice, they are also required to maintain KYC for their clients. तो उस रेफरेंस में आपका क्लाइंट यदि एक इंडिविजुअल है तो आपको उसका नेम, पैन नंबर या आधार नंबर, उसके बिजनेस की description, a copy of latest audited financial statement और क्या एंगेजमेंट आप उसको रेंडर कर रहे हैं उसकी detail as a part of KYC norms maintain करके चलिए। यदि आपका क्लाइंट एक कॉर्पोरेट एंटिटी है, name and address, business description, name of parent company if there is, copy of latest audited financial statements, type of engagement, company का परमानेंट अकाउंट नंबर, कंपनी का आइडेंटिफिकेशन नंबर, डायरेक्टर का name, address and director identification number, DIN number आपको एज अ केवाईसी नॉर्म्स अपने पास मेंटेन करने हो। थ्योरेटिकल है, you need to learn. Non corporate entity, again name and address, permanent account number, business description, partner के name and address, copy of latest audited financial statement, type of engagement. तो बड़ी जनरल सी चीजें हैं। नाम, address, PAN number, business description, type of engagement. नाम, PAN, business description, copy of financial statement and type of engagement, ये तो कॉमन ही है सबके।
So this is about a theoretical topic KYC norms and all about second topic जो आज के लेक्चर का था, मेंबर्स इन प्रैक्टिस। सो सबसे पहले हमने बात की Membership की, फिर हमने बात की सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस की। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है, लर्निंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, उसमें सिर्फ समझना है, कोई क्वेश्चन नहीं आता इसमें से जनरली। हमारे दो शेड्यूल्स हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के अंदर। शेड्यूल 1 के अंदर 4 डिवीजन्स हैं, शेड्यूल 2 में 3 डिवीजन है। शेड्यूल 1 का पार्ट 1 12 क्लॉजेस, 12 पॉइंट दे रहा है जिन केसेस में एक प्रैक्टिसिंग मेंबर को गिल्टी मान लिया जाएगा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का, यदि उन 12 पॉइंट्स में से किसी भी पॉइंट की कंप्लायंस नहीं हुई तो। ये पढ़ना है, बहुत डिटेल में है ये first and second schedule. Part 2 में 2 क्लॉजेस हैं मेंबर्स इन सर्विस के लिए, यदि उनकी कंप्लायंस नहीं हुई तो उस मेंबर इन सर्विस को मिसकंडक्ट का दोषी मान लिया जाएगा, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। पार्ट 3 में 3 क्लॉज हैं जो सारे मेंबर पर अप्लाई होंगे, चाहे मेंबर प्रैक्टिस में है या मेंबर सर्विस में है, और हमारे जैसे मेंबर जो ना प्रैक्टिस में है ना सर्विस में है, मेंबर्स जनरली। तो 3 पॉइंट हैं मेंबर्स जनरली के जो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के अंदर आएँगे। 2 क्लॉज हैं जो प्रोफेशन से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मेंबर को गिल्टी मान लिया जाएगा अदर मिसकंडक्ट का, अदर मिसकंडक्ट का। फर्स्ट शेड्यूल के अंदर जो पॉइंट्स बताए गए हैं वो इतने ज्यादा सीरियस नेचर के मिसकंडक्ट नहीं है जितना ज्यादा सीरियस नेचर का मिसकंडक्ट सेकंड शेड्यूल के अंदर कवर किया गया है। तो जैसे फर्स्ट शेड्यूल की क्लासिफिकेशन है उसी तरह से सेकंड शेड्यूल की क्लासिफिकेशन है। इसके पार्ट 1 में 10 पॉइंट बताए गए हैं जो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट बनेंगे for a member in practice. Part 2 में 4 पॉइंट बताए गए हैं जो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के हैं for members generally. Member in service के लिए सेकंड शेड्यूल में अलग से कोई क्लॉज नहीं है।
एंड इसका पार्ट थ्री अदर मिसकंडक्ट का है। आने वाले तीन चार लेक्चर हमारे इन्हीं शेड्यूल्स के ऊपर है। ये मैंने आपको अभी थोड़ी सी समरी बताई है कि हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के अंदर दो शेड्यूल्स हैं, schedule number one and schedule number two, और इन शेड्यूल्स में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट भी है, अदर मिसकंडक्ट भी है, प्रैक्टिसिंग मेंबर का मिसकंडक्ट भी है, मेंबर इन सर्विस का मिसकंडक्ट भी है एंड मेंबर जनरली का मिसकंडक्ट भी है। तो फर्स्ट शेड्यूल के मिसकंडक्ट ज्यादा सीरियस नेचर के नहीं है, लेकिन सेकंड शेड्यूल के मिसकंडक्ट सीरियस नेचर के हैं। तो यदि किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट के अगेंस्ट कोई कंप्लेंट करनी हो इन शेड्यूल्स में, तो क्या प्रोसीजर होगा? एक कंप्लेंट लॉन्च की गई किसी मेंबर के against in relation to any misconduct, तो ये कंप्लेंट सबसे पहले किसके पास जाएगी? डिसिप्लिनरी डायरेक्टर के पास जाएगी। और डिसिप्लिन डायरेक्टर वो प्राइमा फेसी एक ओपिनियन फ्रेम करेगा, क्या एलिग्ड मिसकंडक्ट हुआ है, क्या ये मेंबर प्राइमा फेसी गिल्टी बन रहा है प्रोफेशनल या मिस, अदर मिसकंडक्ट का, इनमें से किसी भी शेड्यूल के अंदर। यदि डायरेक्टर डिसिप्लिन को लगता है कि ये मेंबर गिल्टी है फर्स्ट शेड्यूल के अंदर बताए गए पॉइंट्स का, तो ये मैटर बोर्ड ऑफ डिसिप्लिन को भेज दिया जाएगा। लेकिन यदि डायरेक्टर डिसिप्लिन को लगता है कि गिल्टी सेकंड शेड्यूल का है या मिसकंडक्ट एक से ज्यादा है और दोनों शेड्यूल में फॉल करते हैं, एक मिसकंडक्ट फर्स्ट शेड्यूल में आ रहा है, दूसरा मिसकंडक्ट सेकंड शेड्यूल में जा रहा है, place the matter before the disciplinary committee. तो ये अथॉरिटीज हैं जो कंप्लेंट की हियरिंग करेंगे। कंप्लेंट सुनने के बाद यदि इनको लगता है कि ये मेंबर दोषी हैं, इफ फाउंड गिल्टी, रेप्रीमेंड, धमकी देकर छोड़ देंगे, वार्निंग, पहली बार गलती है, अब की बार माफ कर रहे हैं, अगली बार ये गलती मत कर देना।
रजिस्टर ऑफ मेंबर से नाम हटा सकते हैं तीन महीने तक के लिए, फाइन लगा सकते हैं अप टू रुपीज एक लाख। लेकिन यदि गलती सेकंड शेड्यूल की है या बोथ शेड्यूल की है और डिसिप्लिनरी कमेटी कहती है कि मेंबर गिल्टी है, तो वो भी रेप्रीमेंड करके छोड़ सकते हैं या रजिस्टर ऑफ मेंबर में से नाम रिमूव कर सकते हैं for any duration including permanent. आज के बाद कभी मेंबर नहीं बन पाओगे, आज के बाद कभी मेंबर नहीं बन पाओगे। पाँच लाख रुपए तक का फाइन लगाया जा सकता है। और यदि कोई मेंबर एग्रीव्ड है इस डिसीजन से, वो कहता है नहीं ये डिसीजन सही नहीं दिया गया by the board of discipline या डिसिप्लिनरी कमेटी, वो 90 डेज में अपीलेट अथॉरिटी को अपील कर सकता है और अपीलेट अथॉरिटी ऑर्डर को कंफर्म कर सकती है, मॉडिफाई कर सकती है, सेट असाइड कैंसल कर सकती है, पेनल्टी इंपोज कर सकती है, सेट असाइड कर सकती है, रिड्यूस कर सकती है, एनहांस कर सकती है। केस वापस से बोर्ड ऑफ डिसिप्लिन या डिसिप्लिनरी कमेटी के पास रिकंसीडरेशन के लिए भेज सकती है, दोबारा से कंसीडर करिए और pass such order as they think fit. जो उनको ठीक लगता है वैसा ऑर्डर पास किया जा सकता है बाय द अपीलेट अथॉरिटी। सो ये एक डिसिप्लिनरी मैकेनिज्म है हमारा जो किस पर बेस्ड है, डिपेंड करता है कि जो ओमिशन है या कंडक्ट है वो शेड्यूल वन के अंदर फॉल कर रहा है या सेकंड शेड्यूल में या बोथ शेड्यूल में फॉल कर रहा है। यदि मिसकंडक्ट फर्स्ट शेड्यूल में फॉल करता है देन बोर्ड ऑफ डिसिप्लिन इस मैटर की हियरिंग करेगा and after hearing either reprimand, impose fine up to rupees 1 lakh or pass the order for removing the name from the register of member up to 3 months. However, if the alleged misconduct falls under second schedule or under both schedule, in that case, disciplinary committee may reprimand the member, impose the fine up to rupees 5 lakh, or may pass the order for removing the name for, of member from register of member for any duration including permanent.
And if any member is aggrieved against the, again the, if the any member is aggrieved against the order of Board of Discipline or Disciplinary Committee, they may file an appeal to the appellate authority within 90 days, and appellate authority may confirm, set aside or modify the order. They may enhance, reduce, confirm, set aside the penalty. They may remit the case back to Board of Discipline or Disciplinary Committee for reconsideration or pass such order as think fit. अच्छा, अपील 60 नहीं, 90 डेज, 90 डेज का टाइम पीरियड है। 90 डेज के अंदर aggrieved party can file the appeal to the appellate authority within 90 days. ठीक है, तो अब बात आ जाती है प्रोफेशनल मिसकंडक्ट क्या होते हैं, अदर मिसकंडक्ट क्या होते हैं, शेड्यूल 1 के मिसकंडक्ट क्या है, सेकंड शेड्यूल के मिसकंडक्ट क्या है, प्रैक्टिसिंग मेंबर के मिसकंडक्ट क्या है, मेंबर सर्विसिंग के मिसकंडक्ट क्या है, एंड मेंबर जनरली के मिसकंडक्ट क्या है। और जो बातें शेड्यूल 1 और 2 में लिखी है क्या वही मिसकंडक्ट है, क्या इसके अलावा यदि किसी मैटर पर कंप्लेंट आती है तो क्या डायरेक्टर डिसिप्लिन के पास पावर है इंक्वायरी करने की? बताओ, हाँ या ना। ये टोटल 34 क्लॉज है। क्या एक मेंबर इनके बियॉन्ड भी किसी तरह की गलती करता है और उसके अगेंस्ट कंप्लेंट चली जाती है जो इन 34 पॉइंट में नहीं लिखी बात, क्या डायरेक्टर डिसिप्लिन उस कंप्लेंट की इंक्वायरी नहीं करेगा या उसके पास पावर है वो इंक्वायरी कर सकता है? क्या होना चाहिए आपके हिसाब से बताएँ जी। साक्षी, हर्षित, लविश, विनय, विनय और बिनॉय, बिनॉय ने, विनय ने खुद कहा कि आप मुझे बिनॉय भी कह सकते हैं, मैं आसाम से हूं जी। सौम्या, रोहित, रावत सिंह, हम्म, जवाब आया, विनय का ही जवाब आया, सर ये पावर होनी तो चाहिए। Yes, professional and other misconduct, it shall be deemed to include any act or omission provided in any of the schedules. However, यदि कोई चीज शेड्यूल में नहीं भी लिखी गई तो ये डायरेक्टर डिसिप्लिन की पावर पर कोई लिमिटेशन नहीं है कि वो उसमें इंक्वायरी कंडक्ट नहीं कर सकता। It shall not be considered as any limitation over the powers of director discipline to inquire into the conduct of any member under any other circumstances. So, this is about discipline directorate, discipline procedures. और कल से हम शुरू करेंगे शेड्यूल वन। कल से नहीं, मंडे। हमारी क्लासेस का शेड्यूल मंडे टू फ्राइडे का है और सैटरडे संडे में आप कोई भी प्री रिकॉर्डिंग क्लासेस देखना चाहें देख सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स की वैलिडिटी, जिन्होंने रिपीटर बैच ऑप्ट किया है वन मंथ की वैलिडिटी वाला, उनको तो वन मंथ के अंदर अपनी क्लासेस सारी देखनी ही है। तो सैटरडे संडे का शेड्यूल आप अपना ऐसा रखिए कि आप बाकी चैप्टर्स जिनकी गूगल ड्राइव पर आपको क्लासेस दी गई हैं वो देख लें। चैप्टर वन देख सकते हो आप क्वालिटी कंट्रोल का, या जो भी क्वालिटी कंट्रोल तो शायद लाइव क्लास के लिए रखा हुआ है मैंने, वो शेड्यूल के हिसाब से देख लेना, या क्लासेस गूगल ड्राइव पर डली हुई हैं। सैटरडे संडे भी क्लास ले लो भाई, कुछ समय तो दे दो, छोड़ दो। सैटरडे संडे को क्लास रखकर मुझे टेस्ट भी बनाने हैं अभी, हम्म, तो वो टाइम नहीं निकलता, तो कुछ तो समय चाहिए ही है। और अभी एक दो बुक्स के ऊपर और काम कर रहा हूं, तो सैटरडे संडे तो मैंने इन सब मिसलेनियस चीजों के लिए रखा हुआ है। 240 देख लेंगे, कुछ भी देख लो, बहुत कम लिंक होते हैं चीजों के आपस में, और लिंक होंगे जहां पर वहां आराम से समझ लोगे, ऐसी कोई टेंशन नहीं है। उसी हिसाब से क्लासेस को दिया है आपको pre recording classes. Test chapter wise होंगे क्या? हाँ, दो दो चैप्टर्स के, दो दो चैप्टर्स के। तो अब हमारी लाइव क्लास मंडे को होगी, फर्स्ट शेड्यूल से हम कंटिन्यू करेंगे।
साक्षी, टेस्ट कब होंगे? टेस्ट का मैंने एक शेड्यूल दिया हुआ था, मैं गूगल ड्राइव पर भी अपलोड करा दूँगा, व्हाट्सएप ग्रुप में तो शेयर किया था, बट आपके गूगल ड्राइव लिंक के ऊपर भी मैं टेस्ट अपलोड करा दूँगा। टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपकी मर्जी है, पैसे देना चाहो दे देना, मेरी तरफ से वैसे फ्री ऑफ कॉस्ट है। साक्षी, टेस्ट का शेड्यूल मैं अपलोड करा दूँगा। आई थिंक कहाँ है, कहाँ है, मेरे लैपटॉप में तो है, रुको बताता हूँ। पहला टेस्ट एटीन अगस्त को है, बहुत दूर है, तब तक बैच पूरा हो जाएगा, क्लासेस पूरी हो जाएँगी। पहला टेस्ट एटीन अगस्त को है, थर्टीन अक्टूबर तक टोटल नाइन टेस्ट हैं हमारे, टोटल नाइन टेस्ट। हम्म, मैं टेस्ट शेड्यूल अपलोड करा दूँगा। एडिशनल क्वेश्चन वाला पीडीएफ भी शेयर कर देना। ओके डन जी लविश, सैटरडे संडे में यही काम करने होते हैं, जो जो चीजें आप मुझे एक्स्ट्रा बताते रहेंगे। एडिशनल क्वेश्चन वाला पीडीएफ सैटरडे संडे में ड्यू रहा मेरे लिए, मैं करवा दूँगा। हाँ जी, एनी अदर डाउट? चलिए फिर क्लास को करेंगे ओवर, और कोई डाउट हो तो व्हाट्सएप पर भेज देना। When will you send, when will send you test answer? Eighteen अगस्त को टेस्ट है पहला, और, अ, नेक्स्ट डे तक आपको आंसर्स मिल जाएँगे। कोशिश होगी नेक्स्ट डे तक आपको आंसर्स अवेलेबल करा दूँ उन टेस्ट के। Where we will send you, email पर वो आपको पूरा का पूरा शेड्यूल जो बनाया हुआ है उसमें इंस्ट्रक्शंस भी लिखी हुई है कि आपको उसकी पीडीएफ बना करके एक मेल आईडी के ऊपर भेजनी है, कितने बजे तक भेजनी है, कितना टाइम आपके पास अवेलेबल होगा। तो चलिए आज का कार्यक्रम यहीं पर करते हैं ओवर और मुलाकात करेंगे मंडे को। Thank you very much. Good.